और मेरे बहुत आधरनी है संबाननी है श्री चतुरबुज मित्तल जी, श्री अगनी शेखर जी, सुश्री वीना शर्मा जी, डॉक्टर सुरेंद्र जी, और भाई श्री रोशनलाल जी, मेरे सहयोगी रहे श्री सत्यप्रकाश भारत जी, और महंत श्री नकोदरदास जी, और बहन, और भाई, सभी को मैं प्रणाम करता हूँ, अभिबादन करता हूँ, और इस बात के लिए च्छमा चाहता हूँ, कि मैंने चलते हुए पंखे बंद कराए हैं, क्योंकि आपसे मुझे कुछ शान्ती से देश और समाज के बारे में, थोड़ी गर्मी हम सहन करें, क्यों क्योंकि इस देश की आज़ादी के लिए जिन्होंने कुर्बानी दी हैं, उन्होंने आपसे ज़्यादा गर्मिया सहन की हैं, मैं आज इस सभा के शुरुआत में सबसे पहले, भारत देश के अमर शहीद श्री मदनलाल धिंगरा जी को अपनी तरफ से, आप सभी की तरफ से श्रद्धानजली अर्पित करता हूं, इश्वर से प्रार्थना करता हूं कि जब जब भारत देश को जरूरत पड़े, ऐसे सेकणों हजारों मदनलाल धिंगरा इस देश में पैदा होते रहें, और इस देश के सम्मान के लिए, इस देश की आजादी के लिए, अपने आप एक छोटी सी बात हम सब याद करें, वैसे तो आप सभी जानते हैं, मैं सिर्फ आपको ध्यान दिलाने के लिए कह रहा हूं, कि इस देश में जो 15 अगस्त आया 1947 को तूटा फूटा आधा धूरा जो भी है, बहुत कीमती है, हम भारत वासी इस बात को महसूस करते हैं, जानत हैं, समझते हैं, कि जैसी आजादी हमें चाहिए थी, वैसी नहीं मिली, जिस सपने को हमारे शहीदों ने देखा था, वो पूरा नहीं हुआ, महापुर्शों ने जिस आजादी के लिए बलिदान किये, वो आजादी नहीं मिल पाई, फिर भी आदी अधूरी, टूटी, अबसे पहली बात, कि आजादी के लाने में हमारे देश के सात लाख बतीस हलार साथसो इक्यासी शहीद होई, उनको शहादत होई. नदलल धिंगरा उन में से एक उधम सिंग उन में से एक भगत सिंग उन में से एक लाला लाच वत्राए उन में से एक शचिंदरनाथ सान्याल उन में से एक मनमतनाथ गुप्त उन में से एक चंदरशेखार आजाद उन में से एक जहां सीकी रानी लक्षुई बाई एक, रानी कित्तूर चनम्मा एक, रानी दुरगावती एक, ऐसे साथ लाख बतीस हजार साथ सो इक्यासी करांतिवीरों के बलिदान के बाद ये आज़ादी आई, बहुत कीमती है, इतनी बड़ी कीमत आज़ादी के लिए दुनिया में किस सो वर्षों तक, अफरीका अंग्रेजों का गुलाम हुआ साड़े चार सो वर्षों तक, अलजीरिया फ्रांस का गुलाम हुआ करीब तीन सो वर्षों तक, अलजीरिया के आसपास के जो छोटे यो अफरीकी देश हैं, वो गुलाम हुए अलग अलग देशों में, एशिया क बहुत सारे देश इंडोनेशिया, मलेशिया और हमारा पडोसी चीन भी गुलाम हुआ अंग्रेजों का, हमारा थोड़ा दूर का पडोसी जापान भी गुलाम हुआ अंग्रेजों का, हमारा दूर का पडोसी सिंगापुर भी गुलाम हुआ अंग्रेजों का, ऐसे दुनिया म संग्राम के लिए इतनी कुर्बानिया नहीं देनी पड़ी जो भारत में हुई अफरीका का इतिहास मैंने पढ़ा अफरीका का साड़े चार सो साल का गुलामी का इतिहास है और उससे आजादी की लड़ाई का उनका संगर्श का इतिहास है उस अफरीका में 56 हजार लोगों की कुल कुर्बानिया हुई और उसके बाद अफरीका आजाद हो गया इंडोनेशिया मलेशिया जैसे देश में 20 से 25 हजार लोगों की कुर्बानिया हुई दोनों देश आजाद हो गए अलजीरिया में 80,000 लोगों की कुर्बानी हुई अलजीरिया आजाद हो गया इसी तरह से यूरोप के छोटे देश, एशिया के कुछ बड़े देश, लेटिन अमेरिका के कुछ बड़े देश अलग अलग समय पर गुलाम हुए हर जगे शहीदों की शहादत भारत की संख्या में छोटी है, कम है भारत के शहीदों की शहादत सभी देशों के आजादी के इतिहास में सबसे अधिक है और हमारे देश में मदनलाल धिंगरा या भगत सिंग या उधम सिंग या चंदर शेखर जैसे शहीदों के बारे में और एक बात जाननी हो तो सबसे कम उम्र के सबसे ज़्यादा शहीद जो हुए हैं किसी देश में वो भी भारत में ही अंग्रेजों की फांसी के फंदे पर चड़े ऐसे हमारे देश में सेकड़ों करांतिवीर थे जो अंग्रेजों की परिभाशा में नाबालिक थे वो बालिक भी नहीं हुए थे उनकी उम्र 18 साल भी पूरी नहीं हुई थी ऐसे कई शहीदों को अंग्रेजों ने फासी पर चड़ा दिया हमारे देश में अंग्रेजों की लाठियां खाकर अंग्रेजों की गोलियां खाकर अंग्रेजों की तोप के मुँ से जिनका शरीर बांधा गया और गोले मार कर जिनके चित्धडे कर दिये गए ऐसे लोगों की संख्या को गिनना शुरू करेंगे तो वो लाखों से भी आगे करोणों में हैं पिछले दस बारे वर्षों से या कहना चाहिए पंद्रे वर्षों से मेरे एक गुरू माननी शरी धरंपाल जी के साथ मिलकर अंग्रेजी दस्तावेजों का इतिहास का जो अध्यन में कर रहा हूँ अभी तो गुरू मेरे साथ नहीं है लेकिन सुक्ष मरूप में भाव रूप में वो मेरे साथ अभी भी है उस जानकारी के अनुसार साथ लाख बत्तीस हदार साथ सो एक्यासी तो वो शहीद हैं जो फांसी पर चड़ गए लंदन की जेलों में या भारत की जेलों इसके अलावा अंग्रेजों की गोलियां खाकर जो शहीद हुए अंग्रेजों की लाठियां खाकर जो शहीद हुए अंग्रेजों ने तोप के गोले से उनको बांद कर उड़ा दिया अंग्रेजों ने भारत के हजारों लाखों लोगों को भूग से मरने के लिए मजबूर कर दिया ऐसे लोगों की संख्या साड़े चार करोड है वो अलग है हमारा तो दुर्भाग और अफसोस इस देश का ये है कि अंग्रेजों के जाने के बाद हमने हमारे शहीदों के बारे में हमारे देश के उन लोगों के बारे में जानने की कोई कोशिश नहीं की है जिनों ने अपना सर्वस सुन्य उचावर करके इस देश को आज़ादी दिलाईए कोई बड़ा रिसर्च का काम अभी तक इस देश में नहीं हुआ है मैं आज सवेरे हिमाचल प्रदेश आया यहां आने के बाद एक सुख़द अनुभूती मुझे हुई हमारे पतेंजली योग पीट और भारस वाइमान से जुड़े हुए एक भाई जो यहां उपस्तित है उन्होंने मुझे कहा कि मैं हिमाचल प्रदेश के शहीदों पर कुछ काम कर रहा हूँ तो मैंने का आप बहुत बड़ा काम कर रहा है लेकिन ये काम आजादी के 62 साल के बाद हो रहा है ये काम तो आजादी मिलते ही होना चाहिए था हिमाचल प्रदेश में कौन शहीद हुए जम्मू काश्मीर में कौन शहीद हुए पंजाब में कौन शहीद हुए हर्याना में कौन कौन शहीद हो गए उत्तर प्रदेश में कौन हो गए, मद्ध प्रदेश में कौन हो गए, उडिसा बंगाल बिहार में कौन शहीद हुए इसकी जानकारी तो हमारे देश के बच्चों को आजादी मिलने के एक दो साल के अंदर ही हो जानी चाहिए थी लेकिन नहीं हो पाई है, बहुत अफसोस है मेरे जैसे आदमी को भी हिंदुस्तान के शहीदों के बारे में कोई कहे कि आप एक सूची बनाओ, कितने शहीदों के बारे में आप जानते हो तो दस, बीस, पचास, सो, दोसो, पाँच सो नाम लिखने के बाद मेरी कलम भी रुक जाएगी क्योंकि मुझे भी नहीं मालूम है मुझे तो परम सम्माननी धरंपाल जी जैसे किसी व्यक्ती का सहयोग नहीं मिला होता या उनका दिशा निर्देश नहीं मिला होता और ये साड़े चार करोड की संख्या उस समय के भारत की है जब भारत की कुल आबादी बाइस करोड की थी बाइस करोड की आबादी में साड़े चार करोड लोगों का शहीद हो जाना कोई मामूली बात नहीं है बहुत गहरी और बहुत उची बात है जिसका विशलेशन होने पर हमें अंदाजा लगेगा कि लोगों में आजादी का और स्वतनतरता का जज़बा कितना उचा था कि वो सब कुछ बलिदान दे कर इस देश से चलेगा अगर हम मोटी सी बात समझने की कोशिश करें 22 करोड की आबादी में साड़े चार करोड लोगों का शहीद हो जाना मने 25 प्रतिशत आबादी का देश की आजादी के लिए खतम हो जाना फना हो जाना नियोचावर हो जाना 25 प्रतिशत आबादी किसी देश की अपनी स्वतनतरता के लिए अपनी आजादी के लिए खतम हो जाए फना हो जाए तो ये कोई साधरन बात नहीं है इसलिए मैंने कहा आजादी बहुत कीमती है स्वतंतरता बहुत कीमती है भले ही ये आधूदी आधी अधूरी है हमारे मन में करोध है गुसा है कि आजादी आई देश का बटवारा हुआ देश के दो टुकड़े हुए उसका छोब है रंज है गम है हमारे दिल में आजादी पूरी आनी चाहिए थी देश खंड खंड नहीं बटना चाहिए था देश एक ही रहना चाहिए था लेकिन बटे हुए देश पर हमने आजादी लाई तो आजादी का जो खुशी है जो पूरा सा है ये बात सही है और इससे भी जादा सही एक दूसरी बात है कि आजादी आई तो हमारे उन शहीदों के सपनों का क्या हुआ जिन सपनों के लिए शहीदों ने आजादी लाई मैं एक नाम लेके बात कहता हूँ शहीद आजम भगत सिंग को जब असेंबली में बम गिराने के आरोप में गिरफतार कर लिया गया और सांडर्स की हत्या करने के आरोप में उनको लाहर जेल में बंद कर दिया गया और उनके उपर मुकदमे चलाया जाना शुरू हो गया उस समय की एक घटना सुना के बात शुरू करना चाहता हूँ शहीद आजम भगत सिंग ने एक घोशना पत्र लिखा एक मेमुरेंडम बनाया एक मैनिफेस्टो बनाया और वो कुछ ऐसा था जो भारत की आजादी के बाद का भारत कैसा होगा उसका स्वपन दिखाने वाला उसमें उन्होंने कुछ महत्वपूर बातें कहीं अब अचम्बा और हैरानी तो इस बात की होती है कि 23 साल का एक नौजवान इतनी गहरी बात कह सकता है और सोच सकता है ये हैरान करने वाली बात है 23 साल की उमर में किसी नौजवान को इतनी दूर दरश्टी हो सकती है ये बहुत हैरान करने वाली बात है 23 साल की उमर होती ही क्या है आज के समय में हम देखें हमारे देश के 23 साल की उमर के नौजवान लड़के लड़किया क्या कर रहे हैं क्या कह रहे हैं क्या जी रहे हैं क कि उसकी तुलना करना शुरू करें तो बहुत हैरानी और अचमबा होता है कि शहीद आजम भगत सिंग ने 23 साल की उमर में क्या लिख दिया अपने घोशना पत्र में वो लिखते हैं कि मैं देख रहा हूं मेरी कुर्बानी मेरी शहादत के 15 साल के बाद ये देश आजाद हो ज देखिए 1931 में भगत सिंग की शहादत हुई 23 मार्च को और 1946 तीन जुलाई को अंग्रेजों ने घोशना कर दी कि वो भारत छोड़कर जा रहे हैं लगबग ठीक 15 साल के बाद ही देश की आजादी आगए फिर वो शहीद कहते हैं भगत सिंग कि मुझे अफसोस इस बात का होगा कि आजादी तो आजाएगी लेकिन आजादी के बाद का भारत कैसा होगा अगर हमने अंग्रेजों की गुलामी की व्यवस्था को नहीं बदला तो अंग्रेजों की गुलामी की व्यवस्था से मतलब भगत सिंग का कहना था कि अंग्रेजी कानून अंग्रेजी नियम अंग्रेजी सिक्षा अंग्रेजी प्रसाशनिक व्यवस्था अंग्रेजी अर्थ व्यवस्था अंग्रेजी कृशी व्यवस्था अंग्रेजी समाज व आजादी बेमानी हो जाएगी बेकार हो जाएगी उसकी कोई सार्थकता नहीं रहे जाएगी अब आजादी के 62 साल के बाद भगत सिंग जी का कहा हुआ ये बयान बिलकुल सच दिखाई देता है आजादी के 62 साल के बाद ऐसा ही लगता है कि शायद आजादी बेमानी हो गई ह सार्थकता उसकी कहीं खो गई और ये अकेले भगत सिंग की बात नहीं है यही बात हिंदुस्तान के उन सब क्रांतिवीरों की है जो अलग-अलग समय पर शहीद हुए अमर शहीद चंदरशेकर आजाद अमर शहीद रामपरसाद बिस्मिल अमर शहीद आशफाक उल्ला अमर शहीद सचिंदरनात लाहडी अमर शहीद मनमतनात गुप्त ये सब लोगों ने मिलकर एक संगठन बनाया था और उस संगठन का नाम रखा था हिंदुस्तानी सोसलिस्ट रिपबलिक एसोसियेशन ये संगठन का गठन सन 1924 में हुआ था वारण सी इसका केंद्र था मुख्य कारियाल है था इस संगठन की तरफ से नौ बिंदुों का एक घोशना पत्र जारी किया गया था कि हम ये संगठन बना रहे हैं हिंदुस्तान को आजाद कराने के लिए और आजादी के बाद अपने सपनों का भारत बनाने के लिए तो जिन शहीदों ने करान्तिवीरों ने ये संगठन तयार किया इस संगठन के अध्यक्ष थे पंडित राम प्रसाद बिस्मिल और इस संगठन के सचिव हुआ करते थे अमर शहीद चंदर शेकर आजाद और बाकी उनके करान्तिवीरों ने मिलकर एक घोशना पत्र लिखा और वो पूरे देश के लिए जारी किया उस घोशना पत्र का नाम था दर रिवोल्यूशन करान्ति और उसमें पहला बिंदू ये था कि आजाद तो हम हो ही जाएंगे आज नहीं तो कल बस हमारा संकल्प बढ़ते रहना चाहिए आजादी के लिए उसमें लिखा गया कि आजादी तो हमें मिलेगी क्योंकि ये हमारी स्वाभावी किस्थिती है ज्यादा दिन किसी भी प्रजा को कोई भी दूसरा देश गुलाम बनाकर नहीं रख सकता इसलिए भारत तो आजाद होगा आज नहीं तो कल कल नहीं तो परसों और हमारी कुर्बानिया बेकार नहीं जाएंगी लेकिन हमारी चिंता आजादी के बाद के भारत की है उसका स्वरूप कैसा होगा उसका रंग कैसा होगा उसका रूप कैसा होगा किस रास्ते पर वो भारत चलेगा वो हमारी चिंता का विशय है तो उसमें उन्होंने इस पश्ट लिखा कि आजादी के बाद भारत की अर्थव्यवस्था ऐसी होनी चाहिए जिसमें कोई किसी का शोशन ना कर सके और कोई बहुत गरीब और कोई बहुत अमीर ना हो सके पहला बिंदू दूसरा बिंदू आजदी के बाद के भारत की कृशी विवस्था ऐसा होना चाहिए जिसमें किसी भी किसान को ये न लगे कि खेती करके उसने जीवन में कोई अपराद किया है या खेती करके उसने कोई पाप किया है फिर तीसरा बिंदू आज़ादी के बाद भारत के हर श्रमिक को हर मजदूर को इतना सम्मान और इतना वेतन तो होना ही चाहिए कि वो अपने बेटे बेटियों को गर्व से ये कह सके कि तुम भी चाहो तो श्रमिक हो सकते हो मजदूर हो सकते चोथा बिंदू आज़ादी के बाद हिंदूस्तान की किसी भी मा बहन बेटी को रात के बारे बजे किसी अकेली सड़क पर निकलते समय जानवर का डर तो होना चाहिए लेकिन मनुष्य से कोई डर नहीं होना चाहिए ऐसा समाज हो इस देश का आगे का बिंदू आज़ादी के बाद इस देश की किसी भी मा बहन बेटी के साथ ऐसी बत्तमीजी और बेज़ज़ती कोई हिंदूस्तानी ना करे जो अंग्रेज पिछले सेकड़ों साल से इस देश में कर रहे फिर उस घोशना पत्र का एक बिंदू है आज़ादी के बाद भारत के हर अमीर और गरीब उसमें लिखा है ब्रैकेट में बहुत इसपश्ट कि किसी भी समाज में अमीर और गरीब तो रहेंगे लेकिन अमीर और गरीब के बीच का अंतर इतना नहीं होना चाहिए कि एक उंग्ली बिलकुल छोटी हो जाए और दूसरी उंग्ली बहुत लंबी हो जाए उंग्लियों में जतनी छोटाई बढ़ाई है उंग्लियों में जतनी उंचाई नीचाई है उंगलियों में जितनी कम और बढ़त है सामन ने रूप से थोड़ी ही है इतनी ही समाज के अमीर और गरीब में होनी चाहिए ऐसा आज़ादी के बाद का भारत हो और ऐसे करकर के उसमें नौ बिंदू है आखरी बिंदू है कि हम सब हम सब मने भगत सिंग हम सब मने राम प्रसाद बिसमिल हम सब मने आश्वा कुला जिनों ने बनाया वो संगठन और जारी किया ये घोशना पत्र उसमें कहा कि हम सब इस घोशना पत्र को जारी कर रहे हैं अपने हस्ताक्षर के साथ इस उमीद से कि हमारे जाने के बाद हिंदुस्तान की नौजवान ताकत इस घोशना पत्र को भारत के सपनों को सुईकार करने में और सार्थक बनाने में राद दिन काम करे मने हम जितना कर पाएंगे करेंगे हमारे जाने के बाद भारत की नौजवान ताकत इस काम को आगे बढ़ाए ये हिंदुस्तान के शहीदों के सपनों का कुछ भारत था थोड़ा और पीछे चलें भगत सिंग, उदम सिंग, चंदरशेकर्द, मदललाल, धिंगला, आश्वाकुला ये सब करांतिवीर थे उननीसवी शताबदी के अठारवी शताबदी के करांतिवीरों की बात करें नाना सहाब पेश्वा, तांतिया टोपे, जहांसी गरानी लक्षमी बाई, मौलाना अजीम उल्ला, मौलाना अमजब खान इन करांतिवीरों की बात करें, उनका सपना क्या था? उनका सपना एक ही था जो उन्नीस विशताबदी के करांतिवीरों का था संपूर्ण आजादी चाहिए संपूर्ण स्वराजी चाहिए इससे कम कुछ नहीं चाहिए समय समय पर भारत में क्या होता था जब जब भारत में अंग्रेजों के खिलाफ कोई बगावत होती थी संग्राम होता था कोई बड़ी लड़ाई होती थी तो अंग्रेज सरकार भारतवासियों के सामने लॉली पॉप फेकती थी चुगगा फेकती थी अंग्रेजों की सरकार क्या कहती थी भारतवासियों से आप हमारे साथ मिल जाओ और मिलकर इस देश की सप्ता चलाओ माने अंग्रेजों की जो सरकार चल रही है इस सरकार में आप भारतवासी भी शामिल हो जाओ और मिलकर देश चलाओ, अंग्रेज भी रहें, भारतवासी भी रहें, इस तरह का समय समय पर अंग्रेज प्रस्ताओ प्रस्तुत करते थे एक बार कुछ भारतवासी उसमें फस भी गए, उनके चक्कर में आ गए, शायद मन कमजोर था, संकल्ब कमजोर था, दूर की कोई द्रश्टी नहीं थी, कोई पकी उनकी जमीन नहीं थी, कोई उनकी नीव नहीं थी, इसलिए फस गए होंगे तो कुछ भारतवासीों ने मिलकर एक पार्टी बना ली थी, जिसका नाम था स्वराज पार्टी, इस स्वराज पार्टी के अध्यक्ष हुआ करते थे पंडित मोतीलाल नहरू, इस स्वराज पार्टी के सचिव हुआ करते थे फिरोशा मैता, इस स्वराज पार्टी में शा आदातर नेता इस स्वराज पारिटी में थे और इनका काम क्या था अंग्रेजों से वारता कर लो कोई समझोता हो जाए और अंग्रेजों के साथ हम भी सरकार में शामिल हो जाए थोड़ा अंग्रेज लूटें थोड़ा हम लूटें काम इस तरह से चले जैसे आज हमारे देश में कोलीशन गवर्मेंट चलती है न सत्ता के लिए ये पार्टी भी ये पार्टी भी ये पार्टी भी सम मिलकर एक साथ हो जाए थोड़ा तुम लूटो थोड़ा हम लूटें तुमारा पेट भरे हमारा पेट भरे तो ये कोलीशन गवर्मेंट भारत म में कोई नई चीज नहीं है यह अंग्रेजों के जमाने का खिस्सा है स्वराज पार्टी भी ऐसा ही एक प्रयास था कि अंग्रेजों के साथ मिलकर कोलीशन में एक सरकार चलाई जाए तो वो कोलीशन वाले लोग क्या कहते थे भले आजादी मिले ना मिले भले स्वतंतरता आए या ना आए भले अंग्रेज चाहें भारत में रहें चाहें तो लंदन चले जाएं हमको अंग्रेजों के साथ सक्ता में शामिल होकर वो सम्मलाई चाटने को म जिसको अंग्रेज अकेले चाट रहे हैं तो ये एक माहौल बनता था बीच बीच में अंग्रेज इस तरह का पासा फेकते थे हिंदुस्तानी कुछ नेता उसमें फसते थे ऐसे समय पर भारत के एक रांतिवीर जिनके संकल पूचे थे जिनकी नीव बहुत मजबूत थी जिनक को ये कोलिशन की सब्दा नहीं चाहिए संपूर स्वराजि चाहिए पूरी आजादी चाहिए जिसमें हम हमारे देश के मालिक होंगे अंग्रेजों के साथ मिल कर सरकार चलाना और सब्दा की बंदर मांट करना इसके लिए तो ये संगराम नहीं तो नाना सहाब पेश्वा तात्यां टोपे, जहासी रानी लक्षुईवाई, रानी कितूर चनम्मा, नाना फड़नवीस, बासदेव वलवंत फड़के, ये सारे क्रांतिकारी अठारवी शताब दी के, ये कहा करते थे संपून आजादी चाहिए, संपून सुराजी चाहिए, संपून स्वतंतरता चाहि इसके बाद के जो क्रांतिवीर निकले लाला लाजवत्रा है, लोक्मा निबाल गंगादर तिलक, विपिन चंद्रपाल, अर्विंदो घोष, वो भी इसी धारा के थे, कि संपून आजादी चाहिए, संपून स्वतंतरता चाहिए एक बार लाला लाजवत्रा है, लोक्मा निबाल गंगादर तिलक और विपिन चंद्रपाल और अर्विंदो घोष, ये चारों मिलकर, एक ही सभा में, एक ही मंच से भाशन दे रहे थे सभाथी पूने में, साल था सन 1905, और मामला था अंग्रेजों द्वारा बंगाल का बटवारा अंग्रेजों ने हिंदोस्तान का एक राज़ी जिसका नाम था बंगाल उसको दो हिस्सों में बांट दिया था, पूर्वी बंगाल, पश्मी बंगाल पूर्वी बंगाल मुसल्मानों के लिए पश्मी बंगाल हिंदूों के लिए हिंदू और मुसल्मान के आधार पर भारत का बटवारा हो ये मुहम्मद अली जिन्ना का सपना नहीं था ये अंग्रेज अधिकारी करजन का सपना था जो 1905 में उसने करियानवईद कर दिया था सेतालीस में जाकर भारत का बटवारा हुआ वो तो आपचारिक था थी बीज तो 1905 में अंग्रेजों ने डाल दिया था कि भारत का बटवारा हिंदू और मुसल्मान के आधार पर करना और अंग्रेजों ने ये क्यों किया था क्योंकि 1905 के पहले हिंदू और मुसल्मान पूरी ताकत से मिलकर अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहे थे मैंने आपको बताया एक तरफ नाना सहाब पेशवा थे तो दूसरी तरफ अजीम उल्ला थे एक तरफ तात्यां टोपे थे तो अमजद खान थे एक तरफ हमारे देश की जहांसी रानी लक्श्मी बाई थी तो दूसरी तरफ बेगम हजरत महल थी कोई कम मुसल्मान इस देश की आजादी के लिए लड़े नहीं हैं बहुत लड़े हैं और बहुत शहीद हुए तो ये हिंदू मुसल्मान मिलके लड़ रहे थे और अंग्रेजों को खत्रा इसी बात से था कि अगर ये हिंदू मुसल्मान इसी तरह से मिलकर लड़ते रहेंगे तो हमको तो आज नहीं कल भागना ही पड़ेगा तो अंग्रेजों ने एक सिध्धान्त बनाया था जिसको वो कहते थे डॉक्टरिन फॉर डिवाइड एंड रूल बांटो और राज करो का सिध्धान्त उसमें उन्होंने हिंदू मुसल्मानों का बटवारा करने का तैय किया था हिंदू मुसल्मानों के खिलाफ हो मुसल्मान हिंदूों के खिलाफ हो तो अंग्रेजों ने पूरी एक टॉली बनाई हुई थी जिसमें अंग्रेज सेनिक रहा करते थे ये टोली का एक ही काम होता था बड़े-बड़े शहरों में जैसे दिल्ली है बंबई है, एहमदाबाद है मदरास है, बैंगलोर है इन बड़े बड़े शहरों में ये अंग्रेज अधिकारियों की टोली क्या किया करती थी रात में चुपचाप किसी मस्जिद के सामने जाकर सूर काटके फेक दिया करती थी और रात में किसी मंदिर के सामने जाकर चुपचाप गाए काटके फेक दिया करती थी सबेरे सबेरे अंग्रेजों की तरफ से ऐलान किया जाता था मुसल्मानों के अलाकों में ये भढ़काया जाता था कि देखो तुमारी मस्जित के सामने सुर काट के फेक दिया इन काफिर हिंदूों ने और हिंदूों की बस्ती में आकर ऐलान किया जाता था कि देखो तुमारे मंदिर के सामने तुमारी पवित्र गाई को काट कर फेंक दिया इन मलेच मुसल्मानों ने तो हिंदूओं का खून गरम होता था मुसल्मानों के खिलाफ और मुसल्मानों का गरम होता था हिंदूओं के खिलाफ उसमें दोनों जगडा करते थे एक दूसरे को मारते थे एक दूसरे से मरते थे और अंग्रेज खिल खिला कर हसा करते थे अंग्रेजों ने इसी साजिश के तहट बंगाल का बटवारा किया था पूरवी बंगाल मुसल्मानों का पश्वी बंगाल हिंदूों का तब हिंदू और मुसल्मान एक साथ खड़े हुए थे पूरे देश में और उन्होंने संकल्प लिया था बटवारा अंग्रेजों ने भौतिक रूप से तो कर दिया है लेकिन आत्मिक रूप से भावनात्मक रूप से हम होने नहीं देंगे और अब इन अंग्रेजों को भारत से उखाड क अधर ही दम लेंगे तब भारत के दक्षुन और उत्तर के नेता पूरब और पश्यम के नेता एक साथ मिलकर आजादी के लिए लड़ रहे थे उस समय की ये घटना है लालालाच पत्राय उत्तर भारत के नेता बाल गंगादर तिलक पश्यम भारत के नेता विपिंचंद्र जपाल, अरुइनदो, घोशपूर भी भारत के नेता ये मिलकर एक साथ सबहाएं किया करते थे तो ऐसी ही एक सबहा पुने में हो रही थी उस सबहा में कुछ अंग्रेजी पत्रकार भी आये हुए थे विदेशी पत्रकार भी आये हुए थे उस समय ये बिटिश ब्रॉडक Circa Corporation चला करता था और अंगरेजों का एक अखवाफार निकला करता था जिसको आज कल हम Times of India कहते हैं वो एक जमाने में Times of England हुआ करता था बाद में इसका हिंदुस्तानी करन she Tech paranh हुआ तो उस अखवार के कुछ reporter BBC के कुछ reporter बैठे हुए थे लोकमा नितिलक ने मंज बाद अंग्रेज पत्रकारों ने पूछा था आपको भरोसा है कि सुराज जाएगा तो लोकबान इतलख ने कहा कि आपको भरोसा है कि अंग्रेज यहां हमेशा रहेंगे तो उन्होंने का हमको तो ऐसा लगता है कि अंग्रेजों ने तो भारत में 1000 साल रहने की योजना बनाई है तो लोकवान इतिलक ने कहा कि इस योजना को पलीता लगाने का काम हम करेंगे और एक हजार साल तो क्या हो सकता है पचास साल भी अंग्रेज हिंदुस्तान में न रह पाएं उसके पहले ही उनको ये देश छोड़ कर भाग जाना पड़े 1905 में उन्होंने कहा था कि 50 साल भी जादा है और 1946 में अंग्रेजों ने भारत छोड़ने की बात की थी मतलब ये है कि जब क्रांतिवीरों का संकल्प बड़ा होता है जमीन बहुत पक्की होती है और इसम्रती उनकी बहुत गहरी होती है तो उनके मूँ से निकले हुए वाक के भविश्यवानी बन जाया करते हैं वैसा ही हुआ करता था तो उनकी भविश्यवानी तो हो गई सिद्ध अंग्रेज तो भाग गए 15 अगस्त 1947 को लेकिन हम सबको अब गंभीरता से ये सोचना है कि अंग्रेजों के भाग जाने के बाद इस देश में क्या वो सब हो पाया जिसके लिए शहीदों ने कुर्बानी दी है अंग्रेजों के भाग जाने के बाद क्या अंग्रेजी इस देश से भाग गई है अंग्रेजों के भाग जाने के बाद क्या व्यवस्था बदल गई है जिस व्यवस्था के लिए हमारे शहीदों ने कुर्बानी दी है या आजादी की लड़ाई लड़ी है जब इस प्रश अंग्रेज तो चले गए हैं उनकी विवस्थाएं नहीं गई हैं अंग्रेज तो चले गए हैं लेकिन अंग्रेजों की छोड़ी हुई निशानियों को हमने आज तक सहेज और सम्हाल कर रखा है जैसे कि गुलामी की निशानियों को कोई देश जिंदा नहीं रखता लेकिन हम प्रश्वाइब ने रखा अब जो गंबीर प्रश्ण हैं हम सब भारतवासियों के सामने मदलाल धिंगरा आश्वा कुला भगत सिंग उदम सिंग चंदर शेकर ऐसे ऐसे शहीदों की सारी कुर्बानी देने के बाद अब हमारे सामने गंबीर प्रश्ण है वो ये कि इन सब कि जो भी कुछ करो कानून बना करो अत्याचार करना है तो कानून बना दो जेव काटनी है तो कानून बना दो लूटना है भारतवासियों को तो कानून बना दो बरबादी करनी है भारत की तो कानून बना दो बेज़जदी करनी है भारत की तो कानून बना दो वो सब काम का बनाकर किया करते थे और इसको अंग्रेजी भाषा में कहा जाता था Rule of the Law कानून का साशन अंग्रेज सारी दुनिया के सामने ये प्रस्तुत किया करते थे कि हम तो भारत में कानून का साशन चला रहे हैं अब उसाशन में अत्याचार होता है तो ये भारतवासियों का नसीव है हम क्या करें लेकिन दुनिया को ये बात समझ में बहुत देर में आई कि जब कानून आप गलत बनाएंगे उल्टे बनाएंगे तो उन कानूनों से अत्याचार ही होगा और उन कानूनों के आधार पर बरबादी ही होगी कोई उसमें से सुख़द और सुखी देश की निर्मान व्यवस्था संभव नहीं एक उधारण से बताता हूँ अंग्रेजों ने भारतवासियों पर अत्याचार करने का एक कानून बनाया जिसका नाम है इंडियन पुलिस एक्ट नाम था नहीं कह रहा हूँ नाम है क्यों? क्योंकि ये इंडियन पुलिस एक्ट अंग्रेजों ने तो बनाया था 1860 में लेकिन दुर्भाग से इस देश की आजादी के 62 साल के बाद भी ये चल रहा है इंडियन पुलिस एक्ट ये कानून बनाया गया 1860 में 1860 कब आया? 1857 के बाद और 1857 में क्या हुआ? अंग्रेजों के खिलाफ बगावत इस देश में नाना साथ पेशवा, तातियां टोपे, जहासी गानी लक्षमवाई, अजीम उल्ला जैसे करांतिवीरों की मदद से सारे देश में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत हुई थी और उस बगावत में एक बात जो हम जानते नहीं है वो ये कि इस बगावत में तीन महिने के अंदर अंग्रेज पूरी तरह से हार गए थे, परास्त हो गए थे बगावत शुरू हुई थी 10 मई 1857 से और शुरूआत हुई थी मेरट से आप सभी जानते हैं पश्मी उत्तर प्रदेश का एक शहर है मेरट वहां के कुछ क्रान्तिवीरों ने शाम को पांच बजे 10 मई 1857 को अंग्रेजों के बंगले जला दिये थे, घर जला दिये 485 अंग्रेजों का कतले आम हो गया था, एक भी अंग्रेज मेरट में जिंदा नहीं बचा था, ऐसे शुरू हुई थी क्रान्तिilee, अगले दिये जली पहुच गई, फिर उसके अगले दिन बरेली पहुच गई, फिर उसके अगले दिन शाजाँपूर पहुच गई, और में सवाल आएगा कि भारतवासी तो अहिंसक हैं भारतवासी तो दया प्रेम करुणा की बात करने वाले हैं उनके मन में इतनी कुरूरता और इतना पराक्रम कहां से पैदा हो गया कि अंग्रेजों को गाजर से गुजर गया था तो भारत के लोगों ने अपनी लोक लाज और परमपरा को ताक पर उठाकर रख दिया थे पानी सिर से कैसे गुजर गया था सो साल तक अंग्रेजों का अत्याचार सेहन किया भारतवासियों ने 1757 से 1857 था उस अत्याचार में सबसे बढ़ा आत्याचार था इस देश की लूट इतना लूटा था अंग्रेजों ने सौ साल में दुनिया के किसी देश के इतिहास में उसकी मिसाल नहीं मिलती एक ही उधारन से बात कहता हूं 1757 में एक अंग्रेज लुटेरा इस देश में आया पंका बन कर दीजिए और आप शांती से बैठ जाएए आना जाना मत करिए 1757 में इस देश में एक अंग्रेज लुटेरा आया उसका नाम था रॉबर्ट क्लाइब इस्ट इंडिया कंपनी का कमांडर इंचीफ बन के आया ब्रिटिश पार्लेमेंट ने उसको लेटर ओफ अथॉरिटी दिया और उसको कहा कि तुम भारत में जाओ और जिस जिस इस्थान पर संभव है इस्ट इंडिया कंपनी की सरकार बनाओ तो रॉबर्ट क्लाइब ने ब्रिटिश पार्लेमेंट को कहा कि अगर भारत में जाकर इस्ट इंडिया कंपनी की सरकार बनानी है तो मुझे सैनिक चाहिए और मुझे लाखों की संख्या में सैनिक चाहिए ब्रिटिश पार्लेमेंट ने कहा कि लाखों की संख्या में तो सैनिक हम दे नहीं सकते क्योंकि इस समय हमारे पास ज्यादा सेनिक नहीं है क्यों उसी समय इंगलैंड प्रांस के खिलाफ युद ऩुद लड़ रहा था और फ्रांसी से युद में अंगरेजों की बgrowth बड़ी फौज लगी हुई थी तो ज्यादा सेनिक उन के पास थे नहीं साड़े तीन सो सैनिकों को लेकर रॉबर्ट कलाइब कलकता पहुँचा और उसने इस्ट इंडिया कमपनी का साशन बंगाल में इस्थाफित करने का सपना देखा अब आप सोचिए बंगाल में जहां भारत का राजा था सिराज़ दौला जिसके पास सैनिकों की पैदल सैनिकों की संख्या 18,000 थी जिसके पास हाती घोड़े जो सैनिक वाले होते हैं वो साड़े साथ आठ हजार से जादा थे और जिसके पास तील तर्वार भाले बंदूक तो पादियादी अंग्रेजों से कई कुना जादा थी उस बंगाल के उपर साड़े तीन सो अंग्रेजों का सेना पती सपना देख रहा है कब्जा करने का तो वो तो संभव नहीं था रॉबर्ट कलाइब को मालूम था कि यहां तो मैं सफल हो नहीं पाऊंगा तो क्या करना चाहिए उसने एक युक्ती निकाली एक चाला की खेली बस उसी चाला की में हम पिट गए और अंग्रेजों के गुलाम हो गए वो चाला की क्या थी रॉबर्ट कलाइब को मालूम था आमने सामने लड़ेंगे तो जीत नहीं पाएंगे बीस मिनट में युद्ध खतम हो जाए अठारे हजार की सेना साड़े तीन सो सैनिकों को खतम कर देगी तो उसने युद्ध ना लड़के एक दूसरा काम किया उसने अपना एक दूत सिराजुद दौला की सेना में भेजा ये पता लगाने के लिए कि जानकारी करो कि कौन भारत से गद्धारी कर सकता है कौन भारत को धोखा दे सकता है किसके दिल में भारत से धोखा देने की गद्दारी करने की तीवर भावना है ये पता लगो और उसके दूद पहुँच गए सिराजुद दौला की सेना में एक आदमी मिल गया जिसका नाम था मीर जाफर और मीर जाफर ऐसा ही एक व्यक्ती था जिसके मन में पैसे को लेकर कुरसी को लेकर तीवर लालसा थी जैसी आजकल हमारे नेताओं में है वैसी ही थी मीर जाफर जो था बंगाल का रक्षा मंतरी था डिफेंस मिनिस्टर था लेकिन सपना देखता था प्रधान मंतरी बनने का अंग्रेजों ने उसको आफर कर दिया कि तुम को हम प्रधान मंतरी बनाएंगे तुम हमारी मदद करो मीर जाफर ने पूछा क्या मदद करें तो मीर जाफर को कहा गया बस इतनी मदद करो कि अपनी सेना के सारे सेनिकों को अंग्रेजों के सामने आत्म समर्पन करने के लिए मजबूर करो युद्ध मत लड़ो आत्म समर्पन करो और तुमने अगर आत्म समर्पन करा दिया तो तुमको बंगाल का राजा मिनना देंगे प्रदान मंत्री पत मिल जाएगा करोनों स्वन मुद्राइं मिल जाएंगी तो करोनों स्वन मुद्राओं के लालच में प्रदान मंत्री पत के लालच में मीर जाफर बिग गया उसने रॉबर्ट कलाइब से समझोता कर लिया समझोते में ये लिख दिया गया कि युद्ध नहीं होगा आत्म समर्पन होगा और 23 जून 1757 को प्लासी के मैदान में मीर जाफर की गद्दारी के चलते भारत के 18,000 सेनिकों ने आत्म समर्पन कर दिया अंग्रेजों ने बिना लड़े भारत के 18,000 सेनिकों को बंदी बना लिया और उन बंदी बनाई सेनिकों की बाद में एक एक करके हत्या कर दी रॉबर्ट कलाइब ने बंगाल का युद तथाकतित रूप से जीत लिया फिर रॉबर्ट कलाइब ने विजे जलूस निकाला कलकता में पलासी है कलकता के नजदी वहां से लेकर मुर्शिदाबाद तक वो घोड़े पर चड़कर आगे बैठता था और पीछे पीछे उसके साड़े तीन सो सैनिक चलते थे उसके पीछे मीर जाफर होता था और उसके पीछे मीर जाफर के सैनिक चलते थे तो रॉबर्ट कलाइब ने अपनी डाइरी में लिखा है कि जब मैं कलकता से मुर्शिदाबाद गया चौदे दिन और चौदे रात में घोड़े पर चला सड़क के दोनों तरफ हिंदुस्तानियों ने लाखों की संख्या में मेरा जुलूस देखा और उन हिंदुस्तानियों ने तालिया बजाई अगर उन एक एक हिंदुस्तानी ने मुझे पत्थर उठा कर मार दिया होता तो भारत का इतिहास 1757 में ही बदल गया होता हमारे लिए अफसोस इसी बात का है कि हम अंग्रेजों के विजय जुलूस पर तालियां बजाते रहे उनके लिए जय जय कार करते रहे एक एक अंग्रेज को उठा कर एक एक पत्थर मारा होता तो साड़े तीन सो अंग्रेज तो 1757 में ही मर गए होते इस्ट इंडिया कमपनी का साशन कभी स्थापित नहीं हुआ होता साथ लाग बत्तीस हजार साथ सो इक्यासी शहीदों को कुर्बानी नहीं देनी पड़ती साड़े चार करोड हिंडुस्तानियों का परुक्ष बलिदान नहीं होता अगर एक मीर जाफर नहीं होता और दुख और दुरुभाग इस देश का ये है कि 1757 में एक मीर जाफर था अब 2009 में तो मीर जाफर ही मीर जाफर हैं जो कुर्सी और पैसे के लिए इस देश के किसी भी इस तरका समझोता कर रहे हैं देश की आत्मा को बेच रहे हैं देश को बेच रहे हैं फिर से इस देश को गुलाम बनाने की तैयारी कर रहे हैं इतिहास एक बात कहता है वर्तमान हमारा उसका दूसरा चित्र हमें दिखाता है हमको हमारे वर्तमान में चिंता यही करने की जरूरत है क्या वही गलती जो मीर जाफर ने की सत्रे सो सतावन में हम दोहराएंगे क्या वही गलती जो हमारे हजारों हिंदुस्तानियों ने की कि रौवर्ट ट्लाइब का जुलूस तो देखते रहे उस पर पत्थर उठाकर हमने नहीं मारा वही गलती हम फिर दोराएंगे अब आज़ादी के 62 साल के बाद और इसी पर भारत का भविश तय होगा अगर हम वही गलती करेंगे जो मीर जाफर से हो गई जो उन हजारों भारत वासियों से हो गई जिनों ने अंग्रेजों के जुलूस पर तालियां तो बजाई पत्थर नहीं फेका वही गलती अगर हम करेंगे तो आने वाली पीडियां हमें माफ नहीं करेंगी और हमारा नाम भी मीर जाफरों की शरणी में लिया जाएगा हमारा नाम भी इस देश के उन गद्दारों की शरणी में लिया जाएगा जिन्होंने गुलाम बना है और अगर ये गलती करने से हम बच गए और हमने वही सदकर्म किया जो स्वरगी मदलल धिंग्रा ने किया भगत सिंग उधं सिंग चंदर शेकर ने किया आशवाक Duncan Lorda अजिमल्ला ने किया अगर वही सदकर्म हम कर गए तो आने वाली पीड़िया हम को भी वैसे ही याद करेंगी जैसे आज हम मदलाल धिंगरा को याद कर रहे हैं भगत सिंग उधम सिंग चंदर शेकर को याद कर रहे हैं हमारे सामने रास्ता खुला है हम चाहें उस रास्ते पर चल पड़े अगर चल पड़े देश की आजादी को बचाने के रास्ते पर सुराज लाने के रास्ते पर सुतंत्रता लाने के रास्ते पर तो शायद ईश्वर भी सहयोग करेगा वो भी हमेरे लिए सद्भाव अपने मन में रखेगा और नहीं चल पड़े तो आने वाली पीडियां कभी माफ नहीं करेंगी क्योंकि इतिहास बहुत कुरूर होता है तथ्य और सब्त भी दर्ज किया जाएगा आने वाले समय में तो मैं तो आप सबको ये दावत देने आया हूँ algorithms देने आया हूँ दो रास्ते हमारे सामने खुले हुए है एक शहीदों का बताया हुआ महापुर्शों का बताया हुआ दूसरा हमारे गद्दारों का दिखाय दिया है निमित्त आपको बना दिया मैं कम से कम मानता हूं कि आप सब लोग शहीदों के महापुरुषों वाले रास्ते पे ही चलने वाले हैं वरना इस कारिक्रम में आप क्यूं आते यह तो इस पश्ट विवेक भाई ने यह कारिक्रम आयोजित किया उनके सहियोग्यों ने क कहीं न कहीं दिल के किसी कोने में सुप्त ही सही एक इक्षा है कि हम भी कुछ ऐसा कर गुजरें जो हमारे शहीदों ने कभी कर दिया यह है इसलिए आप आए हैं तो इसलिए यही बात अभी कहूंगा मैं आप से अब करना क्या है शहीदों के सपनों का भारत बनाना है मोटी CDC CDC बात है अंग्रेजों ने भारत को लूट मार करने के लिए बर्बाद करने के लिए जो कुछ किया है वो सब हटाना है हमें खतम कर देना है जला कर फेक देना जैसे मैं पहले कह रहा था ना अंग्रेजों ने कुछ कानून बनाए आपको बर्बाद करने के लिए एक कानून इंडियन पुलिस है उस कानून में व्यवस्था क्या की कि भारत में कोई भी करांतिकारी अंग्रेजों की सरकार के खिलाफ कुछ भी करे उसको मारो उसको पीटो डंडों से मारो डंडे से पीटो गोली से मारो खतम कर दो उसके घरवालों के ऊपर विपत्तियां डालो उसकी स भाशा में तो इंडियन पुलिस एक्ट में हर पुलिस अधिकारी को राइट टू ओफेंस है लेकिन किसी भी भारतवासी को राइट टू डिफेंस नहीं है पुलिस वाला चाहे उतने अत्याचार आपके ऊपर कर सकता है आप उस अत्याचार को रोकने के लिए पुलिस वाले क डंडा भी नहीं पकड़ सकते अगर कोई पुलिस वाला आपको डंडे से मार रहा है और आपने डंडा उसका पकड़ लिया तो मुकदमा आपके खिलाफ बनेगा F.I.R. आपके खिलाफ दर्ज होगा कि उस पुलिस वाले को आपने ड्यूटी करने से रोका F.I.R. पुलिस वाले की ड्यूटी है आपको डंडे से मारे मार मार कर आपकी हड्डियां तोड़ दे लहलुहान कर दे और ये पुलिस वाले को ड्यूटी किस ने दी इंडियन पुलिस एक्ट में और ये कानून किस ने बनाया अंग्रेजों की संसद में? कब? 1860 में. क्यों? क्योंकि 1857 में बगावत हो गई थी और अंग्रेज पुलिस वालों का भारतवासियों ने कतले आम कर दिया था तो कोई भारतवासी अंग्रेज पुलिस वाले को कुछ ना कर सके इसके लिए ये कानून बना था अब 1860 में ये कानून बना इसके दुश्परिणाम भयंकर हुए अंग्रेजियों की पुलिस ने लाठियां जो चलाना शुरू किया इस कानून बनने के बाद उसमें सैकड़ों हजारों करांतिवीरों की इस देश में शहादत हुई एक का नाम बताना चाहूंगा लाला लाच पत्राए आप जानते हैं इसी पुलिस कानून के चलते लाला लाच पत्राए की मृत्ति हुई थी लाले लाजपत राए और उनके सहयोगियों ने अंग्रेजी कानून का विरोध करने के लिए एक जुलूस निकाला था लाहूर में कानून था रॉलेट एक्ट और उस कानून में भारत के सभी नागरिकों के प्राथमिक अधिकार वैयक्तिक अधिकार फंडमेंटल राइट्स खतम हो गए थे तो उसका विरोध करने के लिए जुलूस निकाला उस जुलूस पर अंग्रेज अधिकारी सांडर्स ने लाठियां बरसाई थी और सांडर्स की लाठियां लाला लाजपत्राई के सिर्मर इतनी गहरी लगी थी कि लाला जी को ब्रेन हैमरेज हुआ था और हस्पताल में उनक की म्रत्य होई थी तब शहीद आजम भगत सिंग ने कसम खाई थी कि अगर हमें नियाय नहीं मिला माने लाला लाजपत्राई की हत्या करने वाले अंग्रेज अधिकारी सांडर्स को कड़ा दिंड नहीं दिया गया तो हम मानेंगे हमें नियाय नहीं मिला और वो नियाय फिर कर सांडर्स का वद करना पड़ा गोली मारनी पड़ी और उस गोली मारने के जुरुम में भगत सिंग को फांसी की सजा हुई तो भगत सिंग ने कहा था कि ये सजा मुझे मनजूर है क्योंकि लाला जी पर पड़ी एक एक लाठी का बदला लेने के लिए मैंने ये काम किया था मेरे व्यक्तिकत किसी सुख सुविधा के लिए ये काम मैंने नहीं किया था मुझे दुख और अफसोस है कि जिस अंग्रेजी पुलिस कानून के चलते लाला लाजपत्राय पर लाठियां पढ़ी और उनकी मृत्यु हुई वही अंग्रेजी पुलिस कानून इस देश में आज़ादी के 62 साल के बाद भी चल रहा है वही इंडियन पुलिस एक्ट आज भी चल रहा है अंतर इतना ही है कि पहले गोरे अंग्रेज लाठियां बरसाते थे अब काले अंग्रेज लाठियां बरसा रहे हैं लाठियां तो अभी भी इस देश के नागरिकों पे बरस रही है कानून तो अभी भी वही चल रहा है कभी कभी बहुत दुख होता है मन में कि अंग्रेजों की पुलिस और काले अंग्रेजों की पुलिस आज़ादी के बाद की पुलिस को मैं काले अंग्रेजों की पुलिस कहता हूँ काले अंग्रेजों की पुलिस कई बार गोरे अंग्रेजों से भी दस कदम आगे निकल के लाठी चार्ज करती एक दिन अचानक से अखवार में पढ़ना पढ़ता है कि दिल्ली में अंधे लोगों ने अपनी कुछ मागों के लिए सरकार के सामने कोई प्रदर्शन किया तो काले अंग्रेजों की पुलिस ने अंधों के ऊपर लाठी चार्ज किया जो लाठी की मार से बचकर भाग भी नहीं सकते उनके ऊपर काले अंग्रेजों की पुलिस लाठी चार्ज करती एक दिन अखवार में खवर पढ़नी पढ़ती है और टीवी चैनलों पर देखना पढ़ता है अपनी आँखों से कि हमारे देश के लूले लंगडे विकलांग लोगों ने अपनी कुछ मांगों के लिए सरकार के सामने प्रदर्शन किया और काले अंग्रेजों की पुलिस ने उन विकलांगों पर लाठी चार्ज किया एक दिन हमें खवर मिलती है और अखवार में हम पढ़ते हैं टीवी चैनलों पर देखते हैं कि हिंदुस्तान की आजादी के 62 साल के बाद हर किसान के खेत को हम पानी नहीं दे पाए हिंदुस्तान की कुल खेती योग जमीन 14 करोड हेक्टेर है पानी सिर्फ 5 करोड हेक्टेर जमीन को उपलब्द है 9 करोड हेक्टेर जमीन पर खेती भगवान की करपासे बारिश की करपासे होती है और जब कभी बारिश ना हो सुखा पढ़ जाए तो 9 करोड हेक्टियर की खेती करने वाले किसान भुकमरी की हालत में पहुँच जाते हैं वो भुकमरी की हालत में पहुचे हुए किसान जब अपने खेत के लिए पानी मांगने का कोई आंदोलन करते हैं तो काली अंग्रेजों की पुलिस उन पर गोलियां चलाती है और किसानों को वैसे ही मर जाना पड़ता है जैसे शहीदों को अंग्रेजों की पुलिस के सामने मर जाना पड़ता है आप सब अगर नियमित रूप से अखवार पड़ते होंगे समाचार पढ़ते होंगे तो आपको थोड़े दिन पहले याद होगा राजिस्थान में किसानों ने अपने खेत में पानी की मांग के लिए एक काली अंग्रेज सरकार के सामने प्रदर्शन किया दुख और दुर्भाग है कि वो काली अंग्रेजों की सरकार भारती अजनता पार्टी की सरकार थी जिसमें किसानों के उपर गोली चलाने का आदेश दिया सत्रे किसानों की तुरंत मौत होई और उस गोली चलाने का आदेश देने वाली मुक्ह TRI वसंदरा राजे सिंदिया को अब राजेस्थान के किसानों ने ऐसा सबक सिखाया कि राजेस्थान से बीजेपी का पत्ता साफ हो गया लेकिन मुझे जो कहना है वो ये कि सरकार कॉंग्रेस की हो या बीजेपी की जनतादल की हो या सीपीम की CPI की हो या माकसवादी CPI की सिंगूर में आप जानते हैं CPI और CPM की सरकार ने किसानों के उपर जो गोली बार किया 21 किसान उसमें मर गए क्या अपरात था उन किसानों का अपनी जमीन बचाने की लड़ाई लड़ रहे थे अपने खेत बचाने की लड़ाई लड़ रहे थे तो आजादी के 62 साल में अपनी जमीन बचाना अपना खेत बचाना अगर हमारा अधिकार नहीं बनता तो 62 साल की इस आजादी का क्या करे आजादी सिर्फ तिरंगा जंडा फैराने का नाम नहीं होती है और आजादी सिर्फ जंगर्मन गाने का नाम नहीं होती है आजादी सिर्फ पंदर अगस्त मनाने का नाम नहीं होती है आजादी उससे ज़्यादा बड़ी और गहरी कोई चीज होती है मुझे अपने आप से ये सवाल पूछने के लिए तकलिफ होती है कि अगर अंग्रेजों के जमाने में हमारे किसान अपने खेत बचाने की लड़ाई लड़ते थे और एक अंग्रेज सरकार जिसका नाम था डलहुजी जिसने एक कानून बनाया था लेंड एक्यूजीशन एक्ट जमीन को अधिक्रहन करने का कानून उस कानून की ताकत पर अगर डलहुजी लाखों किसानों की जमीने चीनता था और वो किसान संगर्ष करते थे और उस समय हमारे शहीदों का सपना ये था कि कल को ये डलहुजी चला जाएगा आजादी आ जाएगी फिर नई सरकार बनेगी भारतवासियों की सरकार बनेगी और डलहुजी का बनाया काला कानून इस देश से खतम हो जाएगा अब उन करांतिकारियों की आत्मा को हम क्या जवाब दें कि डलहुजी तो मर गया अंग्रेज भी चले गए लेकिन उनका बनाया हुआ लेंड एक्विजिशन एक्ट इस देश में आज भी चल रहा है और हजारों किसानों की लाकों एकड जमीन को निगल रहा है और वो किसान अपनी जमीन बचाने के लिए अगर संगर्ष पर उतरते हैं तो काले अंग्रेजों की पुलिस गोलियां चलाकर उनको मार डालती है आजादी में और गुलामी में अंतर क्या रह गया मुझे तो यही दिखाई देता है कि ये बीजेपी, कॉंग्रेज, जन्तादल, सीपीम, सीपीआई, माक्सवादी पार्टी हो या कम्मिनिस्ट पार्टी ये सब सत्ता व्यवस्था के खेल में लड़ने वाली पार्टीयों के चहरे सब एकी है चरित्र भी सब एकी है नाम बस अलग-अलग है और आपको और मुझे को मूर्ख बनाने के लिए घोशना पत्र का कवर का रंग-अलग-अलग है अंदर सब कुछ एक ही लिखा हुआ है और अंदर सब एक ही तरीके से काम करते है इसलिए दिल में दर्द होता है ये कहते हुए मुझे खुशी नहीं होती कि ये काले अंग्रेजों की सरकारें ये दर्द का भाव है जो आज़ादी के 62 साल के बाद कहना पड़ता है कि गोरे अंग्रेजों की सरकारें काले अंग्रेजों की सरकारें लगवग एकी जैसी है पुलिस का कानून वही है जमीन चीनने का कानून वही है कलेक्टर होने का कानून वही है जो अंग्रेजों के जमाने में था एक Indian Civil Services Act बनाया अंग्रेजों ने उसमें कलेक्टर नाम का एक अधिकारी तेह कर दिया वो अधिकारी का काम था कि किसानों से लगान बसूल करना व्यापारियों से उद्योग पतियों से टैक्स इकठा करना अंग्रेजों की सरकार को जमा करना कलेक्ट करने के लिए कलेक्टर होता था टैक्स कलेक्शन के लिए कलेक्टर होता था तो जिस आधार पर कलेक्टर ने उक्त किया जाता था जो कानून उसके लिए बनाया जाता था Indian Civil Services Act वो कानून तो आजादी के 62 साल के बाद भी चल रहा है बस अंतर इतनी है कि पहले उसमें इंडियन सिविल सर्विसिस एक्ट होता था अब इंडियन एड्मिनिस्ट्रेटिव एक्ट हो गया है कलेक्टर नाम की पोस्ट जो अंग्रेजों के जमाने में थी वो आजादी के 62 साल के बाद भी है कहीं कहीं उसका नाम बदल गया है कहीं उसे डिप्टी कमिशनर कह देते हैं कहीं उसको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कह देते हैं लेकिन अधिकार उसके सब वही है जो अंग्रेज़ों के जमाने में कलेक्टर के हुआ करते थे अंग्रेज़ों ने कानून बनाया हंदुस्तान में नयाये देने के लिए दुरभागे से वो कानून सिद्ध हुआ अनयाये करने वाला उसका भी जी आई पी सी इंडियान पीनल कोर्ट एक बना दिया उसका नामे CRPC, Criminal Procedure Code, एक बना दिया उसका नामे CPC, Civil Procedure Code, ये तीनों कानून की ड्राफ्टिंग करने वाला एक अंग्रेज था जिसका नाम था TV मेकॉले, जिसने भारती सिक्ष्ण पद्दिती का नाश करके अंग्रेजी सिक्षा इस देश में लागू कराई मेकॉले ने ब्रिटिश पार्लेमेंट में खड़े होकर एक दिन भाशन दिया था, दो फर्वरी 1835 को मेकॉले ब्रिटिश पार्लेमेंट में भाशन दे रहा है और क्या कह रहा है, वो कह रहा है, I have seen length and breadth of this country इंडिया, मैंने भारत का उत्तर से दक्ष्ण, पूरब से दारी नहीं देखा है, जो भारत की सड़क पर भीक मांगता हूँ, फिर आगे कहता है, I have never seen an unemployed youth in this country इंडिया, मैंने एक भी बेरोजगार नौजवान इस भारत में नहीं देखा है, फिर आगे कहता है, such wealth and high moral values I have seen in this country that we cannot conquer this country इंडिया, वो कहता है कि इस भारत में इतनी संप इतना धन है, इतना पैसा है, और लोगों की moral value माने, नैतिक शक्ती इतनी उची है कि इस भारत को हम कभी भी जिन्दगी में गुलाम नहीं बना सकते, फिर अंत में कहता है, until and unless, जब तक, जब तक माने, तब तक, जब तक कि हम भारत के लोगों की रीड की हड़ी न तोड़ तो वो कहता है, भारत के रीड की हड़ी है कुछ चीजें, जब तक हम इनको नहीं तोड़ेंगे, भारत वासी गुलाम नहीं होंगे, तो पहली रीड की हड़ी क्या है, वो कहता है, भारत की सिक्षा व्यवस्था, ये सिक्षा व्यवस्था भारत में इतनी मजबूत है कि भ भारती सिक्षा को खतम करना पड़ेगा। दूसरी रीड की हड़ी है भारत की अर्थ व्यवस्था। फिर तीसरी रीड की हड़ी है भारत की नियाय व्यवस्था। चौती रीड की हड़ी है भारत की चिकित्सा व्यवस्था। पांचवी रीड की हड़ी है भारत की सामाजिक पर्मपराएं और मानिताएं छटवी रीड की हड़ी है भारत की संस्कृति और सब्विता और वो छे रीड की हड़ी गिनाता है और कहता है इनको एक एक करके हम जब तोड़ेंगे तभी भारत गुलाम बनेगा ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर मेकॉले को पूछता है कैसे तोड़ोगे तो उसने का बहुत आसान है भारत की ये जो व्यवस्थाएं चल रही है ये कुछ आधार पर चल रही है इन आधार को खतम कर दो भारत की रीड की हड़ियां तूट जाएंगे तो उसको पूछा जाता ब्रिटिश पारलेमेंट में कि आखिर आधार क्या है तो वो कहता है कि भारत की जो अर्थ व्यवस्था है और जो क्रशी व्यवस्था है उसका आधार गाय है तो अंग्रेजों की समझ में नहीं आई ये बाद फिर पूछा उसको ये गाय क्या होता तो मैंकोले डिस्क्राइब कर रहा है कि गाय क्या होता है गाय क्या होती है वो डिटेल डिस्क्राइब करता है साड़े तीन घंटे बताता है गाय क्या होती है गाय क्या देती है उससे भारत में क्या होता है उसका गोबर है उसका मूत्र है उसका दूद है वगरा वगरा और इ कह stata इसके लिए कानून बनाना पड़ेगा तो अंग्रेज सरकार कहती ही कानून बनाओ और लागू करो और भारत की गया काटना शुरू करो तो अंग्रेजों ने कानून बना दिया इस देश में और रोबर्ट कलाइब updates के sorry हजार गाए काटते थे और उनके साड़े 300 कतल खाने चलते थे अब आजादी के 62 साल के बाद इस देश में 36000 कतल खाने चलते है और साल की साड़े 4 करूर गाए कट जाती है हम आजादी मनाते हैं 15 अगस्त गाते हैं सोतंतarta का जैकारा लगाते हैं भारत माता का भी जैकारा लगाते हैं लेकिन भारत माता का प्राण गाए हर दिन कटती है सिसकती है अपने प्राणों की रक्षा के लिए अपने प्राणों की भीग के लिए साड़े चार करोड गाय जिस देश में हर साल कटती हो हजारों लाखों गाय के बच्छले इस देश में कटते हो नंदी कटते हो, बैल कटते हो उनका मास बाजार में बिकता हो उसका एक्सपोर्ट किया जाता हो उससे विदेशी मुद्रा कमाई जाती हो और हम ये गाना गाएं कि भारत में आजादी मनाओ, सुतंत्रता मनाओ, पंद्र अगस्त मनाओ, ये तो जूट है, पाखंड है क्योंकि हम इस बात को नहीं भूल सकते कि इस देश की आजादी की कहानी जिनों ने अपने खूल से लिखी है, उन में से आदे, करांतिवीर, मंगल पांडे ने गाए को बचाने के लिए अपना बलिदान किया था, आजादी तो उसमें जुड गई थी आपको मालूम है, 1857 की आजादी की करांति जो मेरट में 10 मई से शुरू हुई थी, वो बैरकपुर, बंगाल की चावनी में तो 28 अपरेल से शुरू हो गई थी जब मंगल पांडे ने गाए की चर्वी लगे हुے कार्तुस को मुझ से खोलने से मना कर दिया था, और एक अंगरेज अधिकारी ने आदेश दिया था, तो मंगल पांडेने उस अंग्रेज अधिकारी को गोली से मार दिया था, मेजर हुशन को, और उसके बाद दूसरी अ नाश हो अंग्रेजों की साशन व्यवस्था का खात्मा हो क्योंकि गाय काटते हैं अंग्रेज तो गाय काटने के सवाल से शुरू हुआ था इस देश के आजदी का संगर्ष अब आजदी के 62 साल के अजदी दुए गए अपने ही अंदर किसी मंगल पांडे को क्यों नहीं खोजते अपने ही अंदर शरी करश्न को क्यों नहीं खोजते इसलिए मैं कहना चाहता हूँ आपको आजदी आई है टूटी फूटी आदी अधूरी लूली लंगडी ये पूरी नहीं है ये पूरी तब होगी जब शहीदों का एक एक सपना अगर मंगल पांडे का सपना था कि गाय की रक्षा हो तो आजदी के 62 साल बाद होनी ही चाहिए नहीं तो मंगल पांडे की फांसी अधूरी है शहादत अधूरी अगर लाला लाजपत्र आए और अमर शहीद भगत सिंग का सपना था कि अंग्रेजी पुलिस के बरवरता का क कानून खतम होना ही चाहिए तो आजदी के 62 साल बाद वो कानून खतम हो ही जाना चाहिए भले ही उसके इस्थान पर हमें कोई नया कानून बनाना पड़े नहीं तो भगत सिंग की शहादत अधूरी है लाला लाजपत्राए की शहादत अधूरी है अगर भारत के लाखों कर अधू जो आपके बीच में मैं रखना चाहता हूँ वो ये कि आजदी पूरी तब होगी स्वतंतरता पूरी तब होगी स्वराज पूरा तब होगा जब अंग्रेजों के बनाए हुए कानून हम इस देश से खतम करेंगे जरूरत पढ़ने पर उन कानून की किताबों को इक्टर का कानून जमीन चीनने का कानून ऐसे 34,735 कानून अंग्रेजों के बनाए हुए इन सब कानूनों को खतम करना है आज नहीं तो कल कल नहीं तो परसों क्योंकि गुलामी के समय के कानून आजदी में नहीं चलाए जाते और गुलामी के कानून अगर आजदी में चले इस देश की संसद करे बहुत अच्छा है नई तो समाझ के लोग खड़े होकर रद्ध कर दें संसद होती क्या है समाझ का agingit हम समाझ के लोग एक दिन तै कर लें और मानलें और तै कर लें लिए अंग्रेजी कानून को हम नहीं मानेंगे एक दिन में ये कानून बदल जाएगध काले अंग्रेज़ जादस ज्यदा क्या करेंगे आपको जेल में डालेंगे जेल में इतनी जगाए तो हो कि आपको वो डाल सकें इसलिए जेल जाने से मत घराएए उस से मत डरीए तो पहला महतुपूर काम हमें कराना है वो अंग्रेजी कानून को खतम कराना है दूसरा इसी तरह का महतुपूर काम हमें कराना है वो ये कि अंग्रेज चले गए तो उनकी भाषा क्यों रखे हैं अंग्रेजी को क्यों रखे हैं क्या जरूरत है उसकी हमारे पास अपनी भाषा है हिंदी हमारे पास अपनी भाषा है गुजराती, मराटी, तमिल, तेलगू, कर्नड, कश्मीरी, मलियालम, उडिया, वांगला, आसामी 22 भाषाएं हैं जिनको सम्मिधान ने स्विक्रत किया है और सारी भाषा अंग्रेजी से बड़ी हैं और अच्छी मैंने हिंदुस्तान की सानिय भाषाओं के शब्दों के शब्द कोश निकाल कर अंग्रेजी के शब्द कोश से जब उनका तुन्ना कराया आपको सुनकर बहुत खुशी होगी, सुख मिलेगा कि भारत की सबसे छोटी भाषा जो सबसे कम लोगों दोरा बोली जाती है उसमें अंग्रेजी से ज़्यादा शब्द है अंग्रेजों की भाषा अंग्रेजी में जितने शब्द नहीं हैं से जादा भारत की भाषाओं में अंग्रेजी से जादा शब्द है हमारी असमिया हमारी बांगला हमारी ओडिया हमारी काश्मीरी भाषा बोगरी जिसको आप कहते हैं पंजाबी हिंदी सबी भाषाओं में अंग्रेजों की भाषा से जादा शब्द हैं और अंग्रेजों की हमारी भाषाएं बहुत पुरानी हैं अंग्रेजों की भाषा ये अंग्रेजी शुरू हुई है पांचवी शताब्दी से पांचवी शताब्दी के पहले तो अंग्रेजी का कोई इतिहास नहीं मिलता दुनिया पाजबी शताब्दी माने आज से पंद्रे सो साल पहले के एक भी ग्रंत में एक भी साहित में अंग्रेजी का जिक्र नहीं है जर्मन है, फ्रेंच है, डच है, इटेलियन है, रशियन है, जैपेनीज है, चाइनीज है, डैनिश है सारी दुनिया की भाषाएं हैं पांचवी शताब्दी के पहले अंग्रेजी नहीं है अंग्रेजी का जिनम पांचवी शताब्दी में हुआ और वो भी कैसे हुआ किसी एक भाषा से थोड़े शब्द ले लिए किसी दूसी से ले लिए किसी तीसरी से ले लिया और खेचुड़ी बना के प्रस्तुत कर दिया उनके मूल अंग्रेजी शब्द तो सबसे कम है दुनिया में और चूंकि सबसे नई भाषा है अंग्रेजी इसलिए सबसे जादा गलतियां भी इसी में जिस भाषा में सबसे ज़्यादा गल्तियां होती हो जिसका व्याकरण का कोई ओर नहीं कोई ठोर नहीं और जिस भाषा की मूल गल्तियों को ठीक करने की ताकत किसी में नहीं उस भाषा को हमने ओर के रखा है बिचा के रखा है पहिन के रखा है हमारी मुर्खता की भी हद है कुछ भारत वासी कुतरक देते हैं कि अंग्रेजी अंतर राश्वी भाशा है कहां है बताईए ना दुनिया में 200 देश हैं कौन से ऐसे देश में अंग्रेजी चलती है जो कभी अंग्रेजों का गुलाम नहीं हुआ अंग्रेजी चलती है भारत में अंग्रेजों का गुलाम हुआ अंग्रेजी चलती है पाकिस्तान में अंग्रेजों का गुलाम था अंग्रेजी चलती है बंगला देश में अंग्रेजों का गुलाम था और जो देश कभी अंग्रेजों के गुलाम नहीं हुए उन में से किसी एक देश का नाम बताईए जहां अंग्रेजी चलती हो France में French है, Germany में German है, Italy में Italian है, Rus में Russian है, Japan में Japanese है, Chin में Chinese है Danish इतना छोटा सा देश है, Greenland इतना छोटा सा देश है, Denmark इतना छोटा सा देश है आपको हरानी होगी हमारे एक जिले से छोटा देश है Denmark, उनकी अपनी भाशा है Danish Danish उसी में पढ़ाते हैं, उसी में लिखाते हैं, उसी में नियाए करते हैं, उसी में प्रशासन चलाते हैं, प्रधान मंत्री से लेकर चपरासी तक सब बात करते हैं Denmark में Danish में, कोई अंग्रेजी नहीं बोली तो पूरे Denmark की आबादी अभी 20 लाग, 22 लाग के आसपास और इतना चोटा सा देश अगर अपनी भाशा में सब कुछ कर सकता है, नियाए व्यवस्था, इंजिनिरिंग की पढ़ाई, मेडिकल की पढ़ाई, एमडिये की पढ़ाई, सारी पढ़ाई हैं वो अगर डैनिश में करा सकता है, तो हम हिंदुस्तानियों को क्या तकलीफ है अपनी भाशा में अपनी पढ़ाई करना, मात्र भाशा में अपनी पढ़ाई करना, तो हमको दूसरा बड़ा काम जो करना है अभी इस देश में वो ये, कि जैसे अंग्रेजों को भगाया, वैसे अंग्रेजी को भगाना, जैसे अंग्रेजों को हटाया, वैसे अंग्रेज जीवन में अपने आप आ जाते हैं, तो आप अपनी जिंदगी से पहले अंग्रेजी को हटाईए, धीरे धीरे देश और समास से भी हटना शुरू हो जाएगी, कहां से हटाएं, अपनी घर में देखिए, कहां कहां क्या क्या अंग्रेजियत का इस्तेमाल आप खरते हैं, अप बचे हुए शरीर को मम्मी कहते हैं, जिसको हम शव कहते हैं, उसको मम्मी कहा जाता है, और डैडी माने तो मरे हुए जैसा, डी एडी डैड, और डी एडी डैड से बना डैडी मरे हुए जैसा, तो माता पिता को मार डालें, ऐसी भाशा इस्तेमाल करें मम्मी और डैडी, क् अब तो कुछ ऐसे पढ़ी लिखे मूर्ख हिंदुस्तानी है मौम मम्मी से भी आगे मौम क्या आरत है पता नहीं बस बोलते रहते हैं कितना सुन्दर शब्द है मा जो दुनिया की किसी दूसरी भाशा में नहीं मिलता हम बोलते हैं जानवर भी बोलते हैं गाए का बच्छड पैदा होते ही मा बोलता है और हमने शायद मा बोलना उसी से सीखा है गाए ने हमसे नहीं सीखा हमने गाए से सीखा है तो जिसको हमारे गाए के बच्छडे और बच्छडी बोलते हैं और हम बोलने में शरम महसूस करें छोड़िये इस गुलामी को मम्मी डड़ी आज से मा बोलना शुरू करिए, पिता बोलना शुरू करिए, भाई बहन बोलना शुरू करिए, ब्रदर सिस्टर बंद करिए, और कुछ-कुछ से विचितर शब्द हैं अंग्रेजी के अंकल, आंटी, क्या मतलब मालूम नहीं, हमारे यां तो काका है, मामा है, मौसा है, फूफा है, मा आंटी तो हर भी विच्छित रहे हैं अंग्रेजों के पास तो शब्द नहीं है अपने रिष्टों को बताने के लिए इसलिए मजबूरी है अंकल और आंटी शब्द क्यों नहीं है रिष्टे बताने के लिए क्योंकि रिष्टे ही नहीं है समाज में निभाने के लिए और र रिष्टे परिवार से बनते हैं, परिवार पती-पत्नी से बनता है, इंग्लेंड में पती-पत्नी बनके तो कोई नहीं रहता, क्योंकि वो तो लिव-इन रिलेशन्शिप वाले लोग हैं। अंकल और अंटी बोलने की हैं। हर बास तो काका है, हमारे पास तो काकी है, नानी है, नानी है, मामा है, मामी है, सब कुछ है, इसपश्ट है। बड़ा विचित्र देश हैं अंग्रेजों का और भाशा भी विचित्र है। रिष्टों से कुछ ने हैं। फिर वो मूर्ख लोग हिंदुस्तानी उसका अनुवाद कर देते हैं। फादर इल्लो माने ससूर, ससूर अलग होता है, फादर इल्लो बिल्कुल अलग है। ससूर फादर इल्लो नहीं हो सकता। लेकिन हम भी मूर्ख लोग हैं। फादर इल्लो को ससूर बनाते हैं। फिर मैं पूछता हूं अच्छा कौन से इधर वाले के इधर वाले बताई नहीं सकते हैं। विचित्र भाषा मूर्ख की भाषा अंग्रेजी पूटी पुट होना चाहिए ना। और अगर ब्यूटी बठ तो पूटी पट होना चाहिए। पूटी पुट है तो ब्यूटी बुट हो जाए। ब्यूटी बठ हो जाए। अगर सी उटी कट होता है तो पूटी पट क्यों नहीं हो सकता। कुछ पते ही नहीं एक जगह सी जो है ना का होता है दूसरे की जगह सी चाह हो सकता है तीसरी जगह कुछ और हो सकता है अंग्रेजी में एक शब्द है Chemistry क्यों बोलते हैं Chemistry बोलो क्योंकि उसी अंग्रेजी में जब हम छोपड़ा लिखते हैं अब जिस भाशामे शिर्फ का उत्तर नहीं हो सिर्फ होता है उसको डंडा लेकर आप पीछे पड़े हैं हर बच्चे को बच्चपन से मार मार की सिखा रहा है अंग्रेजी बोल, अंग्रेजी सीख बच्चपन से ही अंग्रेजी सीख प्राथ्मी कख्या में अंग्रेजी सीख बच्चा विचारा हिंदी में, डोगरी में, कंडर में, तमिल में, तेलगू में कोई चीज घंटे बर में सीख लेता है वही चीज को आप उसे अंग्रे जी में सिखाओ छे महीने लग जाते हैं फिर भी नहीं सीख पाता फिर वो रट लेता है रटे हुए का अर्थ समझ में नहीं आता और पोपट तोते की तरह से कुछ भी गाने लगता है जिसका खुद उसे अर्थ नहीं आता वो हमारे बच्चे गान करते रहते हैं अंग्रे जी का मैं कभी कभी ऐसे लोगों के घरों में जाता हूँ जो पढ़े लिखे तो हैं लेकिन सुपर इडियेट है मैंने इस देश में देखा है महा मूर्ख पढ़े हूँ जो बिना पढ़ा लिखा है वो बहुत होशयार है पढ़े लिखे मूर्खों के घर में क्या दर्शन होता है घर में घुसे पता चला पिता जी का नाम रामदयाल माता जी का नाम गाहित्री देवी बेटे का नाम टिंकू अब राम दयालो गाहित्री देवी का टिंकू कहां से आ गया और वो दोनों दोलते हैं देखो हमारा भेटा है टिंकू मैं पूछता हूं इसका मतलब मालूम है टिंकू क्या है वैबसर डिक्ष्णरी को आप खोल के देखें तो वेट्स्रे डिक्ष्णरी में टिंकू का अर्थ है आवारा लड़का जिसके बाप का पता नहीं जिसकी अम्मा का पता नहीं वो टिंकू होता है और यहां माबाप के होते हुए बच्चे को टिंकू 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 बना बना के उसका कबाड़ा कर रहे हैं कई कई घरों में बेहनों के नाम होते हैं बबली डबली ट्विंकल दिंपल ख्या मतलब है डिंपल ट्विंकल पिंपल हमरे पास नामों की कुछ कमी हो गई है क्या कितने सुन्दर नाम संस्क्रिप में कितने सुन्दर नाम हिंदी में कितने सुन्दर नाम मातर भाशाओं में क्यों नहीं रखते हूं नामों अपने घर से शुरू करिए इस अंग्रेजियत को निकाल सेखिए अपने बच्चों के नाम मात्र भाशा में राष्ट भाशा में रखिए और उसी का उच्चारण करिए क्योंकि उनका कोई अर्थ है और मैं निवेदन और करना चाहता हूं कि जिनके घर में छोटे बच्चे हैं कम से कम अपने बच्चों को अंग्रेजी की कविताई मत आप भी नहीं जानते बच्चे भी नहीं जानते कुछ पढ़े लिखे हैं मुरुखां के घर में जाता हूं तो उनके छोटे बच्चों को वे बोलते clicking till न लेंग्छे नंएक्व अंकल कुछ भी बना लूंकिन्ल मत बनाओ क्योंकि अंकल का आर्थ मुझे नहीं मालू ना आपको मालू में तplatा ओ जिस का आर्थ मैं नहीं जानता है उसका आप नाम मेंस लुब आ रहे हूं फिर वो बच्चों को बस्जाओं which नाओ कभिता नहीं पोईन्स उसकी मां से पूछता हूँ, आपको मालूम है इसका अर्थ क्या है, नहीं मालूम। टीचर को पूछता हूँ, आपने सोच लिया ये कविता सिखाने से पहले इसका अर्थ क्या है। रें रें गो अवे, माने बच्चा ईश्वर से प्रार्थना कर रहा है, बारिश बारिश तुम चली जाओ, कभी भी मत आओ, क्योंकि मुझे खेलना है, लिट्ल वेवी वन्स टू प्ले, छोटा बच्चा खेलना चाहता है, ये बारिश को कर रहा है, तुम भाग जाओ, चली जाओ, अगर ये प्रार्थना ईश्वर ने सुन ली तो, बारिश को बुला लिया, बारिश होगी नहीं, बारिश पढ़ेगी नहीं, तो सुखा पढ़ेगा, सुखा पढ़ेगा तो किसान भूके मरेंगे, आप भूके मरेंगे, तो जिस प्रार्थना से हमारे किसान भूके मरें और इस देश में अकाल पड़े वो प्रार्थना हमारे बच्चे गाएं रोज रोज रें रें गो अवें कम अगें नेदर डे क्या मूरुखता क्यों सिखाई आपने ये कविता अपने भारत में कविताओं की कोई कमी है क्या हिंदी में गुजराती में मराठी में डोगर इसमें भगवान से प्रार्थना कर रहा है बच्चा जल्दी जल्दी बारिश आओ और ज्यादा से ज्यादा बारिश आओ में तुमको आओगी तो पैसा दूंगा तुम जल्दी आजाओ ये भारत की कविता है क्योंकि बारिश भारत की जरूरत है क्योंकि भारत की साथ प् कि भी मिलता है रेनी गुवे हम हिंदूस्तानी क्यों गाएं इसको जरुरत क्या ए हमारी समझ को क्या हुआ है मिवासत है और इसकी मेरा निवेदन है अंगरेजों को भगायां अंगरेजी भाषा को भागा आधं आप बोलेंगे ऑंतरराश्च की भाषा तूर नहीं मैं आप में काम करके सारी दुनिया में व्यापार क्यों नहीं कर सकते हैं अगर ये जैपनीज में हो सकता है तो हिंदी में हम भारत alboसी काम क्यों नहीं कर सकते हैं छी बिए घ्कार चीजाने में काम करके सारी दुनिया की अर्थ畏वस्था को धक्या दे सकता है तो हम भारत की भाषा में काम क्यों नहीं कर सकते रूस वाले सब रश्यन में बात करके आज आप हमेशा ध्यान देना रूस का राश्वपति आया जापान चाही चीन का आए अफ्रांस का सब अपनी मात्र भाशा में बात करते हैं भारत में आके और हमको भाशा का अनुवादक रखना पड़ता है उनकी बात समझने के लिए इतने पिद्दी पिद्दी देश के राश्रुपती आकर अगर मात्र भाशा में बोल कर चले जाते हैं तो एक सो पंद् भारत के राश्रुपती प्रधान मंत्री को मात्र भाशा में क्यों नहीं बोलना चाहिए और अफसोस दुख्या है कि राश्रुपती और प्रधान मंत्री जब चुनाओं लड़ते हैं गाउं गाउं जाते हैं तो वोट मांगते हैं मात्र भाशा में चुनकर जब पहुंच के नेता हैं लाल कर शडवानी पूरे समय भाशन देते हैं गुजराती हिंदी में अहमदाबाद से चुनाव जीतने के लिए संसद में पहुंचते हैं अंग्रेजी में बात करना शुरू कर देते हैं जब भी मैं उनसे मिलता हूँ मैं कहता हूँ कि आपको या तो गुजराती और हिंदी पर विश्वास नहीं है और या आप अंग्रेजी पर अति विश्वास करते हैं और अगर जादा अंग्रेजी पर विश्वास है तो अच्छा है ब्रिटिश पार्लिमेंट में चले और भारत का भविश्व अपने हातों में सुख्षित हो हम प्रधानमंतरी बन जाए इसकी अपेक्षा आप कैसे कर सकते हैं जब देश की भाशा का आप संबान नहीं कर सकते संसद में तो देश के संबान की हम आपसे क्या अपेक्षा कर सकते हैं तो अच्छा ही हुआ कि लो शरम आती है इससे अच्छा तो श्री अटल बिहारी वाजपई रहे जो यूएनों में गए और हिंदी में धाल कर आये और बोला कि जिसको समझना है समझे नहीं समझना है तो भाषा अनुवादक रख ले मैं मेरी भाषा का सम्मान कर सकता हूँ और शायद इसलिए श्री अतल बिहारी वाजपई पर लोगों ने भरोसा किया और उनको इस देश का तीन बार प्रधान मंत्री बना दिया शायद इसलिए लोगों के दिल में ये फांस सा चुपता है कि मात्र भाषा में वोट लेने के समय बात करना और संसत में जाकर अंग्र प्रधानी भी नहीं है जो अंग्रेजी ठीक से बोल सकें पढ़ सकें लिख सकें और समझ सकें 114 करोड लोगां के लिए अंग्रेजी बिलकुल दूर की भाषा है उनके लिए आप संसत चला रहे हैं 114 करोड के लिए या एक करोड के लिए और दुख और तकलीफ और प्रतिवादी अंग्रेजी नहीं जानता प्रतिवादी अंग्रेजी नहीं जानता फैसला अंग्रेजी में क्यों आना चाहिए नियाय चाहिए मुझे तो नियाय तो मेरी मात्र भाषा में मिलेगा तबी नहोगा विदेशी भाषा में देंगे तो अन्याय है वो तो नियाय कहां, जिसे मैं पढ़ नहीं सकता, पढ़ कर समझ नहीं सकता, मेरे जीवन के आचरण में उतार नहीं सकता, उस भाशा में आपने काधिच पर कुछ लिखकर मुझे दे दिया, तो मेरे लिए तो वो अन्याय है, न्याय कहां? साड़े तीन करोर वादी और साड़े तीन करोर प्रतिवादी इस देश किये, सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में, लोर कोर्ट में, न्याय की अपेक्षा से ठोकरे खाते हैं, दरदर भटकते हैं, अंग्रेजी में फैसले होते हैं, अंग्रेजी में मुकदमे सुने जाते पता नहीं यह देश अंग्रेजों के लिए चलता है यह भरतवासियों के लिए चलता है और दुख तकलीव इस बात किया है कि सुपरीम कोट के न्याएधीश जो अंग्रेजी में फैसले लिखते हैं अंग्रेजी में बहस सुनते हैं उन सब की जेव गरम करने के लिए तंखा का जो पैसा आता है वो सब हिंदी बोलने वाले मात्र भाषा बोलने वाले लोगों के टेक्स के खून पसिने की कमाई का है मेरे खून पसीने की कमाई, आपके खून पसीने की कमाई उसके टेक्स का पैसा सुप्रीम कोट, हाई कोट के नयाधीश को पगार के रूप में मिलता है उनको शर्म आनी चाहिए और उनको देश के करोलों का सम्मान करना चाहिए मात्र भाषा में फैसले लिखने चाहिए मात्र भाषा में बहस सुननी चाहिए और अगर हमारे सुप्रीम कोट के नियाधीश मात्र भाषा जानते नहीं समस्ते नहीं तो अफसोस है कि उनको भारत के सुप्रीम कोट का नियाधीश कौन बनाता इस जिनको हिंदी नहीं आती, जिनको मात्र भाषा नहीं आती, वो सुप्रीम कोट के नयाधीश बने, हाई कोट के नयाधीश बने, ये तो अपमान है करोड़ों में, इस भाषा को तो बदल नहीं पड़ेगा, आज नहीं तो कल मात्र भाषा में काम करना ही पड़ेगा, अब मात्र भाषाओं के बीच में से एक को राष्ट ये भाषा बना लो बागवी सब को राज्जी की भाषाइं बना दो मुश्किल क्या है उसमें असी करोर भारतवासी हिंदी समझते हैं, हिंदी पढ़ते हैं, हिंदी जानते हैं और हिंदी को बात कर सकते हैं, असी करोर तो इसका मने इसपस्ट है कि राष्ट भाषा हिंदी हो जाए बाकी सब प्रांत की भाशाएं हमारे राजी की सहकारी सहयोगी भाशाएं हो जाएं और तीसरी कोई भाशा अगर हम सबको बांधने वाली हो सकती है तो वो संस्कृत ही हो सकती है क्योंकि हमारी सभी मात्र भाशाओं की मूल जन्मी संस्कृत ही है इसलिए हम तीसरी भाशा संस्कृत ले सकते और तो हमारे देश में अंग्रेजी की तो जरूरत तब पड़ेगी जब कोई अंग्रेज के देश में जाएगा तो अंग्रेजों के देश में कोई जाएगा तो दो तीन महीने में अंग्रेजी सीख लेगा जैसे अभी सीखते हैं कि नहीं जिनको वीजा मिल जाता है ब्रिटेंग का जिनको वीजा मिलता है अमेरिका का वो दो तीन महीने में अपनी भाशा सीख लेते हैं जहां जा रहे हैं वैसे आगे भी सीख लेंगे तो ये भाशा के सवाल को हल करना है, कानून के सवाल को हल करना है, व्यवस्थाओं के सवाल को भी हल करना है अंग्रेजों के जमाने में जो अर्थ व्यवस्था चलती थी, जिसमें सारा टेक्स अंग्रेज बसूल करके अपने देश में लेकर चले जाते थे आजादी के 62 साल के बाद वो टैक्स व्यावस्था क्यों चलनी चाहिए जिसमें सारा टैक्स वसूल के काले अंगरेज लेके जाए उनका कहना क्या था बारत का कोई व्यापारी कोई वस्तू का उतपादन करे तो उतपादन पर टैक्स लगा दो exercise duty माल को बेचे तो बेचने पर tax लगा दो sales tax माल को बेच कर मुनाफ़ा कमाए तो मुनाफ़े पर tax लगा दो income tax एक गाउं से दूसरे गाउं में माल लेके जाए तो फिर tax लगा दो road tax, toll tax exit tax, entry tax इस तरह के 20 यों tax उन्हों ने लगाए उद्देश एक ही था कि करोरो रुपए लूट कर England लेके जाना है अब वही tax के कानून Central Excise Act, income tax act, value added tax अभी भी चले तो ये तो हम कैसे माने आज़दी आई है इसलिए tax के कानून भी हमें बदलने हैं अंग्रेजों के समय में tax के कानून का एक ही उद्देश था माल लूट कर England लेके जाना आज़दी के बाद अब दूसरा उद्देश है कि भारत के पैसे को लूट कर स्विट्सर लेंड में लेके जाना और बैंकों में जमा करना दुख है मुझे ये कहते हुए कि अंग्रेजों ने 200 साल में इस देश से 300 लाख करोड रुटा अब आज़दी के 62 साल में इस देश के काले अंग्रेजों ने इस देश में से 110 लाख करोड रुट लिया और स्विस बैंकों में जमा कर दे आपको मालूम है हमारे देश के नेता और अधिकारी जो टैक्स के पैसे को लूटते हैं वो सारे धन को विदेशी बैंकों में जमा करते हैं स्विस बैंकों में इस समय 75 लाख करोड रुपए जमा है और स्विस बैंकों के अलावा 35 लाख करोड रुपए दूसरा जमा है 110 लाख करोड रुपए इस देश का लूट कर बदलना पड़ेगा इसी तरह अंग्रेजों की सिख्या व्यवस्था को बदलना पड़ेगा आप जानते हैं मैकॉले का बनाया हुआ पाटिक्रम है जो हम आज तक पढ़ते आ रहे हैं 160 साल पुराना पाटिक्रम है उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ आज़ादी के बाद अब हमें वो अंग्रेज नहीं चाहिए जो अंग्रेजों के जमाने में चाहिए थे मैकॉले कहा करता था कि भारत में ऐसे कलर्क पैदा करो जो अंग्रेजी साशन व्यवस्था को चलाने में मदद करें भारत वासी और अंग्रेजों के बीच पुल का काम करें मीडियम का काम करें इसलिए क्लर्क तयार करने थे बाबू तयार करने थे उसके लिए उन्होंने सिक्षा व्यवस्था बनाई अब आज़ादी के 62 साल के बाद भी वही मैकॉले सिक्षा व्यवस्था चले तो हमें तो बाबू पैदा नहीं करने एकलर पैदा नहीं करने क्योंकि अब अंग्रेजों का साशन नहीं चलाना इस देश तो इस अंग्रेजी सिख्या को भी बदलना पड़ेगा चिकित्सा वेवस्था भी बदलनी पड़ेगी अंग्रेजों ने एलो पैथी लाई इस देश में जो हमको कभी भी सूट नहीं करती जो अंग्रेजों को भी सूट नहीं करती हमको तो छोड़ दो दुनिया के किसी देश में सूट नहीं करती अलो पैथी चिकित्सा वेवस्था में काम करने वाले सारे वेग्यानी के इस बात को सुनकार कर चुके है कि धाई सो साल में एलोपेथी ने सारी दुनिया को एक ही चीज दी है वो हैं साइड इफेक्ट्स और भेंकर साइड इफेक्ट्स आप एक बीमारी को दूर करने की गोली खाईए दूसरी बीमारी आपके लिए तैयार सरदी, खासी, जो काम बुकार नजला होता है और आप गोलियां खाना शुरू करिये, थोड़े दिन में किड्नी खराब हो जाए आपकी डैबिटीज को खतम करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए insulin लेना शुरू करिए. लीवर खतम हो जाए. आपकी किड्नी भी खतम हो जाए. दमा, astomma, ब्रंकियल, अस्टमा की दभा खाना शुरू करिए, दूसरी को एक गंभील बीमारी हो जए. तो एक बीमारी को दभाकर दूसरी को दभाकर तीसरी पैदा हो और जिंदगी भर आप बीमारियों से लड़ते ने और कभी स्वस्थ ना हो सके ऐसी चिकत्सा व्यवस्था को अगर एलो पैथी कहते हैं तो भगवान भला करे इस एलो पैथी का हमको तो नहीं चाहिए यह चिकत्सा व्यवस्था क्योंकि हमारे काम की नहीं हमको तो आयुर्वेद की चिकत्सा व्यवस्था है, योग और प्रायाम की चिकत्सा व्यवस्था है, जिसमें एक पैसा भी आपको खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, और आप जिंदगी बर स्वस्थ रह सकते हैं, सुखी रह सकते हैं, निरोगी रह सकते हैं, परम पूजनिय स्वामी लस्तमा ठीक कर सकते हैं, ट्यूबर कुलोसिस ठीक कर सकते हैं, आप सेकड़ों सेकड़ों बीमारियों को ठीक कर, करोनों लोग प्रानयाम कर रहे हैं सुबह पाँच से साड़े साथ आस्था चैनल को देखकर, और करोनों लोग अब स्वस्त रह रहे हैं इस देश में प्रानय नियाम सीख कर और करके तो प्रानायम और आयुर्वेद में अगर इतनी ताकत है तो एलोपधी के पीछे लाखों करोड़ों रुपए खरच करना कौन सी गुद्धिमानी है हमको ये चिकत सा व्यवस्था भी बदलनी है हमको हमारी करशी व्यवस्था भी बदलनी है एक जमान की लत लग गई हमारे खेतों को कट्टे पर कट्टा हमने यूरिया डालना शुरू किया अब हमारे खेत की मिट्टी खराब हो गई है मिट्टी में सूप्ष्म पोशकतत तो खतम हो गए है कैल्शियम कम हो गया आईरन कम हो गया मॉलिबिनम कम हो गया मैगनीशियम कम हो गया मेंगनीज कम हो गया और ये सुप फोशकता तो मिट्टी में कम हुए तो फसल में कम हुए पौधों में कम हुए अनाज में कम हुए सबजियों में कम हुए और उन में कम हुए तो हमारे शरीर में कम हुए और हमारे शरीर में कम हुए तो फिर बीमारी के दुश्चक्र का शिकार हुए तो हमको तो करशी विवस्था गाय का मूत्र डाल कर जो हमने खेती की हजारों साल बैलों का उपियोग करके हमने जो खेतों को जोता हजारों साल हमने हमारे गाय बैल आधारित खेती विवस्था को जो समाला तो ये देश धंधाने से भरपूर था और सारी दुनिया में अनाच का निर्याद करने वाला देश था जब से हमने यूरिया डियेपी का अपने देश में प्रचार और प्रसार किया हम धंधाने से तो कमजोर होई गए शरीर से इतने कमजोर हो गए है कि अब हमारी प्राकरतिक और प्राकरतिक शमता भी लगातार कम हो गई इसलिए खेती व्यवस्ता को भी बदलना है चिकित्सा को बदलना है सिक्षा को बदलना है कानून व्यवस्ताओं को बदलना है ऐसी सामाजिक निया व्यवस्ता संगटन सब को बदलना है और इनको बदलकर भारतिय बनाना है, स्वदेशी बनाना है, स्वराजी की तरफ लेके जाना है। आप बोलेंगे, क्या ये संभव है? ये बनकुल संभव है। दुनिया में कोई भी काम संभव नहीं होता। करने वालों का संकल्ब कितना बड़ा है, ये महत्तु की बात होती है। एक जमाने में मुझे मित्तल साफ जैसे लोग अक्सर बात करते हैं, क्योंकि इन्होंने आज़ादी की लड़ाई देखी हैं, मैंने तो देखी नहीं आपने भी नहीं देखी। मित्तल साफ की उम्र के लोग जब मुझे मिलते हैं तो वो कहते हैं कि 1942-43 में पूरे देश में ये माहौल था कि कोई मानता नहीं था कि आज़ादी आजाएगी, अंग्रेज चले जाएंगे, अंग्रेजों का राजी खतम हो जाएगा, मजाग बनाते थे लोगों का, लोग क चले गए, तो आज ये अविश्वास करने की कोई बात नहीं है, कि ये आज़ादी की विवस्था नहीं बदल पाएगी, ये अंग्रेजों की विवस्था नहीं बदल पाएगी, ये अंग्रेजों की विवस्था भी बदलेगी, और अंग्रेजों की सब्विता और संस्कृ डिल्ःति का जो अंश हम्में रह गया है ये भी बदलेगा और अंग्रेजों की गुलामी की निशानिया जो मादूूद हैं इनको भी हम बदलेंगे मुझे एक बात याद आती है भीगत अस्सोस के साथ एक एक चाहिना है डलहोजी शरम आती है मुझे उसका नाम लेने जिस वासको डिगामा ने पूरे पुर्टगाल के लोगों को लाकर हमारे दक्षुन भारत में बसाया दक्षुन भारत के लोगों को यिसाई बनाया लोगों को मार पीट के उनका धन लूटा उस वासकोडिगामा के नाम पर गोवा में पूरा एक शहर बसा है उसका नाम ही है वासकोडिगामा लॉरेंस नाम के जिस अंग्रेज ने दिल्ली पर सबसे ज़्यादा अत्याचार किये उस लॉरेंस के नाम पर दिल्ली में लॉरेंस रोड बना हुआ है कम मिटे गाए एलसिंस्टन नाम के जिस अंग्रेज ने मुंबई पर अत्याचार किये उस मुंबई में एलसिंस्टन रोड नाम का स्टेशन है और एलसिंस्टन कॉलेज नाम का एक डिग्री कॉलेज है फर्ग्यूसन नाम के जिस अंग्रेज में पूना पर अत्याचार किये उस फर्ग्यूसन के नाम से कॉलिज पूना में चलता है फर्ग्यूसन कॉलिज मिंटो नाम के एक अंग्रेज ने दिल्ली की मा बेहन बेटियों पर इतने बलातकार किये उस मिंटो के नाम से दिल्ली में मिंटो बरिज है मिंटो रोड है पता नहीं कीया है ये गुलामी की निशानियों को क्यू ढोना जिन अंग्रेजों ने मुंवई में अत्याचार किये उन अंग्रेजों की मूर्थियां मुंबई के छत्रपती शिवाजी टर्मिनस इस्टेशन के बाहर लगी हुई है कभी भी जाके देखे जिस अंग्रेज में सबसे ज़्यादा बंबई पे अत्याचार किया उसकी मूर्ती मुंबई के महानगर पालिका भवन के बाहर लगी हुई है चर्च गेट पर इतनी विशाल का है इन गुलामी के निशानियों को भी खतम करना पड़ेगा क्योंकि इनको रखके हमें कोई फाइदा नहीं है शरम ही आती है अफसोस ही होता है इनको तो पचास साल में खतम हो जाना चाहिए था क्यों नहीं खतम होती ये सब खतम करना है अंग्रेजियत की व्यवस्था अंग्रेजों की गुलामी अंग्रेजों की सिक्षा अंग्रेजों का नियाए अंग्रेजों की कानून सब खतम करना है और स्वदेशी स्वराजय और स्वतंतरता को केंडर में रखकर ध्यान में रखकर अपने शहीदों की इस रहादत पर अगर आपको घर्व है और आप उनकी शहादत का सम्मान करते हैं तो उनके सपनों का भी सम्मान करिए जो सपने उन्होंने देखे थे इस देश की आज़ादी के लिए हम शहीदों का सम्मान करें और उनके विचारों का सम्मान न करें हम शह प्रइदों के सपनों का सम्मान उनके विचारों का सम्मान करके एक नया भारत बनाने के लिए स्वदेशी स्वराज्जी वाला भारत बनाने के लिए काम करें। चलते चलते एक छोटी सी आखरी बात कहना चाहता हूँ, अंग्रेजों के जमाने में एक विदेशी कमपनी इस देश को लूटती थी, अंग्रेजों के बाद अब पांच हजार विदेशी कमपनीया इस देश को लूट हैं और हम कहें कि आजाद हो गए, पहले इस्ट इंडिय कमपनी लूट रही थी अब पेपसी कोला पहले इस्ट इंडिया कमपनी लूट रही थी अब कोका कोला पहले इस्ट इंडिया कमपनी लूट रही थी अब कॉलगेट पामुलिव पहले इस्ट इंडिया कमपनी लूट रही थी अब हिंदुस्तान लीवर ऐसी 5000 कमपनिया देश को लूट रही आप बोलेंगे क्या करें एक ही काम करिए जो लोकमा ने तिलक ने किया बगत सिंग उधन सिंग ने किया सावर करने किया आपको मालूम है वीर सावर करने अपनी जिंदगी के सोलवे वर्ष में पुने के बड़े भारी चौक में विदेशी सामनों की दो ट्रक होली जलाई थी सोले साल की उमर ऐसे करन्तिकारी थे सावर कर तो अगर वो विदेशी सामनों की होली जला सकते हैं अपनी जिंदगी के सोलवे वर्ष में तो आप क्यों विदेशी सामनों को अपनी छाती से लगाकर अपने घर में रखे हुए हैं। निकाल बाहर फेकिए इनको भी जलाएए विदेशी सामन। आप बुलेंगे हमको तो पता ही नहीं है। विदेशी सामन क्या है, स्वदेशी सामन क्या है। उसको पता लगवाने के लिए एक छोटी सी पुस्तक बनाई है जीवन दर्शन परमपूजी ने स्वामी रामदेव जी के लिखी हुई है यहाँ पतंजली योग पीट के चिकत साले में मिल जाएगी वो ले लीजे वो पुस्तक में पूरी सूची दी गई है क्या सामन विदे लिख्यान को पूरा करना चाहता हूँ आपसे इस अपील के साथ इस निवेदन के साथ कि आप अपने जीवन में शहीदों के सपनों को जिंदा रखिए इश्वर से निक्टि दिन प्राथना करिए कि हमको इतनी शक्ति मिले हमको इतनी ताकत मिले हमारा संकल्प इतना और नहीं कर पाएंगे तो आप मीर जाफरों की श्रेणी में आएंगे जो आने वाला समय आपको याद रखेगा मीर जाफर की तरह से रास्ता आपके सामने खुला है भगवान ने मौका आपको दिया है अब इस मौके का हम फाइदा उठाएं और आने वाले समय में देश की ब अभ्यान शुरू होने जा रहा है और वो क्रांती का अभ्यान इस देश के सेकड़ों संगठन सेकड़ों व्यक्तियों के साथ मिलकर शुरू होने जा रहा है परमपुजनी स्वामी रामदेव भारत स्वाविमान ट्रस्ट और उसके बाद पतंजली योगपीट ऐसे सतर से ज्यादा संगठन है उनमें मैं सर्वहितकारी मंच को भी देखता हूँ ये बी ऐसा ही एक संगठन है ये सब संगठन मिलकर एक बड़ा प्लेटफरम बनने जा रहे हैं और इस प्लेटफरम को इतना ही बड़ा बनाने की कोशिश हम कर रहे हैं जैसे शहीदों ने आज़ाद लाना स्वतंत्रता लाना स्वराजी की प्राप्ति करना आज भी संगठन बेविन्न हो सकते हैं उद्देश सबका एक ही है शहीदों के सपनों को पूरा करना भारत को स्वराजी के लिए इस्थाई रूप से बनाना भारत को संपूर्ण स्वतंत्रता के लिए तैयार करना जाने भविष्व में हम सब एक होकर ऐसी बड़ी लड़ाई के सिपाही हो जाएं कि इस लड़ाई में हम जीत जाएं। और हमारे दुश्मन जो देश को तीस टुकोड़ों में तोड़ने का सपना देख रहे हैं चाइना जैसे। हमारे दुश्मन जो पाकिस्तानी हैं जो भारत को आतंकवात के हवाले करने का सपना देख रहे हैं वो पूरी तरह से परास्त हो पराजित हो और हम देशवक्त हम राश्रवक्त एक साथ एकट्टे होकर विज़ई हो। स्वामी जी एक बात बार बार कहते हैं कि दुष्ट लोग इकठे होकर अगर बुरा कर सकते हैं तो सज्जन लोग इकठे होकर देश का भला क्यों नहीं कर सकते हैं तो हम सब सज्जन शक्ती के लोग इकठे हों देश का भला करने के लिए संकल्ब करें प्रान पढ़ संकल्ब करें तन्मन धन से अपने संकल्ब को निभाने के कोशिश करें ये बोलकर आपका अधार व्यक्त करता हूँ वेवेग भाई का उनके सहयोगियों का धन्यवाद देता हूँ जिन्होंने मुझे आमंत्रित किया और आप सभी के लिए ईश्वर से पार्थना करता हूँ कि आप में संकल्ब बने, ताकत बने, समर्थ बने आप और इस देश के अधूरे पड़े हुए उस काम को पूरा करें जो शहीदों ने 1947 में छोड़ दिया था हमारे करने के लिए मुझे तो लगता है ये काम तो होने वाला है आप करेंगे या कोई दूसरा करेगा आप बनेंगे निमित या कोई दूसरा बनेगा क्योंकि समय कई बार कई काम कराता है हम नहीं करते हैं, समय कराता है और शायद भारत का एक ऐसा अच्छा समय आ रहा है जो हम सब अच्छे लोगों को एक साथ एकठा करके कोई अच्छा काम कराने की तैयारी कर रहा है मैं तो मानता हूँ ये तो इश्वर की कोई योजना है भगवान की कोई योजना है उस योजना में शायद हम कभी 1947 के पहले अलग अलग समुह में बटे हुए करांतिकारी रहे होंगे और जन्म लेकर इस जीवन में आये हैं फिर हमको भगवान ने एकठा करने का एक मौका दे दिया है और वो मौके को अगर हमने अपने हाथ से जाने नहीं दिया तो मुझे 200 प्रतिशत भरोसा है कि हम इस लड़ाई को लड़ेंगे और जीतेंगे आप सभी को आभार बहुत बहुत भी होगा